Alright guys, so welcome to day number four of our journey of I D T C A final. और हम समझ रहे थे supply, बराबर। अभी तक हमने बहुत मस्त सेशंस करे।
Right
सबसे पहला जो हमारा सेशन था उसमें हमने gst क्यों आया, कैसे आया, gst किस तरीके से आया, उसके ऊपर थोड़ा डिस्कस करते हुए supply के ऊपर हम गए थे, करेक्ट। और फिर supply पे एक बहुत अच्छा डिस्कशन चल रहा था हमारा last two days से, और जिसके थ्रू अब हमें पता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन अगर हुआ है तो क्या वो supply बनेगा अंडर gst या वो supply नहीं बनेगा अंडर gst, इसको कॉम्प्रिहेंसिवली देख लिया।
right
इवन हमने कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन भी देखे थे जो डीम्ड supply थे कि आउट एंड आउट आपको देख के लगेगा नहीं यार ये supply है, पर आपको धीरे से समझ में आएगा कि भाई क्योंकि ये मेंशन्ड है कि इनको डीम्ड supply मानना है, आपको उन तरीके के ट्रांजैक्शंस को भी supply मानना पड़ेगा, Correct.
right.
And हमने फिर उसके बाद एक और देखना चालू करा था section seven sub section one A, जिसके अंदर राज सर हम देख रहे थे कि supply हो जाए सिर्फ यही बात जानना जरूरी नहीं है, इसके बाद हमें यह भी जानना जरूरी है कि वो सप्लाई ऑफ गुड्स बनेगा या वो supply of सर्विस बनेगा।
या supply of service बना।
और इसमें हमने बहुत सारे मस्त पॉइंट्स देखना स्टार्ट करे थे। एंड राज सर आज हम क्या करने वाले हैं, यही पॉइंट्स कंटिन्यू करेंगे।
Section seven subsection one A का हम स्केड्यूल टू पढ़ रहे थे। वो बोल रहा था कि सर सप्लाई ऑफ गुड्स क्या है या सर्विस क्या है वो मैं बताऊंगा।
Correct करेक्ट करेक्ट
supply है कि नहीं वो तो सेक्शन सेवन सबसेक्शन वन बता देता है।
correct
one ए पूरा स्केड्यूल देता है कि कौन कौन से ट्रांजैक्शन में कौन सा गुड्स बनेगा, सप्लाई ऑफ गुड्स, कौन सा सर्विस बनेगा। उसमें हमने seventy eighty percent coverage last session में कर लिया था।
correct. और सर हमने देखा था कि ये लिस्ट गवर्नमेंट लाई भी इसीलिए क्योंकि यहाँ पर कंफ्यूजन अगर हो तो क्लियर हो जाए।
हाँ, ये रहा ये रहा ये रहा
This helps mitigating the ambiguities which existed in the earlier laws.
earlier laws.
और इसमें सर ने एकदम बेस्ट एग्जांपल दिया था, वो था रेस्टोरेंट वाला, कि जब रेस्टोरेंट वाला आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है तो क्या सर्विस, देखो मेरे मुंह से भी सर्विस ही निकल रहा है जैसे कल के मुंह सर से निकला था।
राइट, एग्जैक्टली,
तो रेस्टोरेंट वाला जब आपको डिश प्रिपेयर करके दे रहा है, आप जहाँ वहां बैठे हो, डिश आई है, तो उसके अंदर बहुत एक मस्त क्वेश्चन है कि is it supply of goods, क्योंकि वो आपको देखा जाए तो एक तरीके से जो भी वो खाने का सामान था वो गुड्स तो था ही, तो is it supply of goods और is it supply of service.
right
तो उसमें सर ने हमें मस्त बताया था कि supply जो होता है या सर्विसेज जो होती है, कई बार ऐसा होता है कॉम्पोजिट supply करके निकल के आती है चीजें, जिसमें ऐसी दो चीजें मिक्स हो जाती है जिसको बोला जाता है कॉम्पोजिट।
right
और अगर वो naturally bundled हो तो ही सर वो कॉम्पोजिट होता है ना।
right right. Otherwise वो मिक्स supply होगा जो हम बाद में देखेंगे।
हाँ, आज देखेंगे या कल देखेंगे, आज के सेशन या कल के सेशन में।
हाँ जी, राइट।
वो सर सेक्शन एट के बारे में, ओके,
सेक्शन एट के अंदर आएगा कंपोजिट supply या तो मिक्स supply.
mix Supply,
तो कंपोजिट supply तो उधर जो पढ़ना है इधर अपन ने पढ़ लिया है, उधर वापस उधर तो हम रिवीजन करेंगे।
हाँ करेक्ट,
ओके, तो हमने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट देखा था, रेस्टोरेंट कॉन्ट्रैक्ट, रेस्टोरेंट सर्विसेज देखी थी।
हाँ करेक्ट,
ये दो क्या है sir? Classical example of composite supply है।
composite supply,
कोई भी बोले कि क्लासिकल एग्जाम्पल क्या है, तो gst लॉ खुद बोलते हैं कि works contract and restaurant services are the classical example of composite supply. Okay, तो सर अब हम आते हैं कि जो तीन चार ट्रांजैक्शन हमने छोड़ दिए थे लास्ट लेक्चर में कि बहुत लंबा चला गया था इसके लिए, तो वो ट्रांजैक्शंस देख लेते हैं कि वहाँ पे सप्लाई ऑफ गुड्स बन रहा है या सप्लाई ऑफ सर्विस बन रहा है।
हम्म करेक्ट, हाँ करेक्ट,
तो सर नेक्स्ट पॉइंट अपना है टेम्पररी ट्रांसफर और परमिटिंग the use और enjoyment of what, intellectual property rights.
हम्म hmm intellectual property right, hmm
तो सर अभी एकदम अपन ने कल भी देखा था कि सर एकदम इजी इजी आ रहा है कि इसमें हमें पता चल ही रहा है, बट एम्बिग्यूटीज नहीं रखनी है तो हर चीज़ लिख देते हैं, वैसा ट्राई किया है इन लोगों ने।
correct, हाँ। करेक्ट, करेक्ट,
तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट मतलब सर क्या होता है, ट्रेडमार्क है, कॉपीराइट है, रॉयल्टीज है।
हम्म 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 करेक्ट,
मैंने कुछ बुक ऑथर की I D T की और मैं आगे सेल कर रहा हूँ, ओके, तो वो मैं आगे आगे किसी को बुक का राइट दे रहा हूँ कि मैंने तो बना दी, फिर आगे का मुझे नहीं आता, प्रिंटिंग नहीं आता, मार्केटिंग नहीं आता, कुछ नहीं आता।
करेक्ट, हाँ। पब्लिशिंग वाला जो होता है, पब्लिश हाउस होता है, करेक्ट,
हाँ, तो मैं किसी के साथ टाइप किया कि इतना रॉयल्टी मुझे दे देना, सेवेंटी परसेंट मैं रखूँ, थर्टी तो आप रखिए, फिफ्टी मैं रखूँ, फिफ्टी आप रखिए।
हाँ, हम्म हाँ
तो ये जो जो मैं शेयर कर रहा हूँ ऑफ अ what, मैं मैं मेरा दिमाग दे रहा हूँ, तो ये क्या है, इंटेलेक्ट दे रहा हूँ, इंटेलेक्टेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट दे रहा हूँ, तो वो क्या है, गुड्स है या सर्विस है?
हाँ करेक्ट, चल प्रॉपर्टी राइट, हाँ करेक्ट, तो वो सर्विस है,
एग्जैक्टली वो सप्लाई ऑफ सर्विस है। तो वैसे हर जो भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है, कॉपीराइट्स है, जो भी आप आगे दे रहे हो, पास ऑन कर रहे हो, मतलब मूवीज एंड थिएटर्स में भी ऐसा ही होता है कि जो राइट्स ट्रांसफर करते हैं offer distribution and all, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे आएगी।
हाँ। हम्म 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 correct correct
समझने की बहुत ज़रूरत नहीं है, पता ही है हमें वो सर्विस के नेचर में।
करेक्ट। और सर मोस्टली मैंने नोटिस भी करा है कि जैसे ही जब भी ऐसा लिखा होता है टेम्पररी ट्रांसफर या परमिटिंग the use, हाँ यूज वर्ड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ
राइट, use हमने कल भी बोला था कि यूज टर्म आए, हाँ, यूजेज मतलब ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही है।
खाली उसको यूज करने का हक दिया जा रहा है।
हाँ, मतलब मूवी बना, पूरा कंटेंट है किसके पास, जिसने पैसा डाला है, फाउंडर है, बट वो राइट्स ऑफ राइट्स देता है टू पब्लिश।
हम्म करेक्ट, हाँ हाँ, टू पब्लिश that,
हाँ, तो वो पूरा ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुआ, दस साल पाँच साल के लिए राइट्स दे देते हैं।
हाँ करेक्ट, <laughs> पूरा आउटराइट बाय कर दिया है सेट मैक्स ने, <laughs> सोनी मैक्स ने।
कुछ होते हैं वो सूर्यवंशम जैसे, तो कैसे दिया है पता ही नहीं चल रहा है, रोज कल, हाँ रोज आ जाता है, तो वो भी क्या है कि राइट्स ट्रांसफर हो गए सर।
हाँ, आपने बहुत बार ये नोटिस भी करा होगा, जैसे मैंने बहुत बार नोटिस करा है कि कोई पुरानी पिक्चर है वो नेटफ्लिक्स पे कुछ सालों के लिए रहती है, फिर कुछ सालों के बाद वो वहां से हट जाती है और वो फिर कोई और प्लेटफॉर्म पे चली जाती है, क्योंकि वो एग्जैक्टली राइट,
हाँ हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली वो क्यों होता है सर? तो यहाँ पे ये हमें क्लैरिटी है कि राइट्स तीन साल के दिया है, दो साल का दिया है, बाद में वो किसी और प्लेटफॉर्म पे कम पैसे में वैसे अपना अग्रीमेंट जैसे वैसे देंगे, तो वो जो राइट का ट्रांसफर है उसकी वो सप्लाई सप्लाई तो बन ही रहा है सर, गुड्स है या सर्विस है वो देखना था, तो वो सर्विस है, एकदम पानी की तरह साफ है।
हाँ करेक्ट, हम्म हम्म करेक्ट करेक्ट,
बाद में देखते हैं development, design, programming, customization, adaptation, upgradation, enhancement, implementation.
hmm hmm
Sir इतना ऐसा ही डॉट डॉट ही करने का, क्योंकि ये सब चीज़ें मोहमाया है।
हाँ करेक्ट,
देखना क्या है sir, of what, I T software, software related कुछ भी चीज़ आए अपने को पता है सर सर्विस ही है, तो वहाँ पे भी सप्लाई ऑफ सर्विस आएगा, तो ये इसमें भी डेप्थ में जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है।
I T software, hmm वो तो ऑब्वियसली सर्विस ही होनी है, हाँ सर्विस है, नहीं है, हम्म
तो सॉफ्टवेयर रिलेटेड कुछ भी है उसका development, design, programming, customization, adaptation, आपको भी दो तीन आए तो इसमें ऐड कर देना, तो सब कुछ क्या है, Software related.
<laughs> सॉफ्टवेयर है।
तो अपने को सिर्फ याद रखना है कि I T software वाला करके कुछ ऐसा है, नहीं याद रखोगे तो भी आप supply of service he answer करोगे।
हम्म करेक्ट.
ओके, बाद में आता है agreeing to obligation to refrain from act, ये पॉइंट सर अच्छा है।
Hmm refrain from doing something, okay.
और to tolerate an act और situation और to do an act.
Hmm hmm
Sir हमने ये चीज़ें तो सी पी टी में पढ़ लिया, या तो बी कॉम में, और वहाँ पे एम लॉ करके सब्जेक्ट आता है कि कुछ ना करना भी कुछ करना है, कि मैं कोई चीज़ नहीं कर रहा हूँ, ऐसे ही पड़ा बैठा हूँ, तो फिर वो क्या कोई काम है?
hmm hmm करेक्ट. Hmm hmm
अपने घर वालों के लिए नहीं है, बट बिजनेस वर्ल्ड में कुछ ना करना is also the act.
is also as good as an agreement as to do something.
हाँ Right, मतलब एक ये मार्केट है, वहां पे अगर सबको पता है कि इस मार्केट के अंदर अगर राज सर आ गए ना तो फिर ये पूरा मार्केट बिगाड़ देंगे।
Hmm hmm
तो ऑलरेडी जो इधर किंग है वो बोल रहे कि अपना रिश्ता अच्छा है राज भाई, क्यों इस मार्केट में आ रहे हो, मेरा पचास साल सत्तर साल का बिजनेस बिगड़ जाएगा, एक काम करो नहीं आने का पैसा देता हूँ, मत आओ इधर।
hmm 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 करेक्ट.
तो वो क्या है सर, नहीं आने का पैसा, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, बैठा हूँ, बट मैंने पास्ट में कुछ किया है ऐसा कि उस, उनको डर लग रहा है।
Refraining from an act. हाँ, करेक्ट।
<laughs> तो सर ऐसे एक्टिविटी, इसे नॉन कॉम्पीट एग्रीमेंट भी कहते हैं यश भाई।
<laughs> एग्जैक्टली सर, बहुत बार ऐसा होता है।
हाँ
और आप यूजुअली नोटिस भी करोगे कि कभी ऐसा होता है कि दो तीन पार्टनर्स मिलकर बिजनेस कर रहे हैं, फिर पार्टनर्स के अंदर अगर कुछ प्रॉब्लम आती है, एक पार्टनर अगर लीव आउट होता है, तो हमारे यहाँ पर लीगल इसको आउटराइट आप स्टॉप नहीं कर सकते कि ये आदमी आज के बाद काम ही नहीं करेगा, बट रख सकते हैं कि भाई नॉन कम्पीट आपको बाद में रहेगा।
राइट, हाँ हाँ, बट एक क्लॉज भी अपन पार्टनरशिप में भी रखते हैं कि हाँ, कि हमारे एरिया के बाहर आप जाके कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि फ्रीडम ऑफ बिजनेस तो है ही।
हाँ एग्जैक्टली, वो हम स्टॉप नहीं कर सकते from refraining from act.
right Right, but ऐसे कोई ट्रांजैक्शंस है कि जहाँ पे हम किसी को कुछ ना करने का पैसा दे रहे हैं या तो कुछ सहन करने का पैसा दे रहे हैं।
Correct
Sir to tolerate an act मतलब क्या है सर?
correct.
अपन इंस्टा पे और फेसबुक पे देखते हैं कि एक बंदा खड़ा है, कोई slap me and give me five hundred rupees, ये एक मजाक वाला एग्जांपल दे रहा हूँ, बट इसको अगर बड़े लेवल पे सोचे तो वो टॉलरेट कर रहा है और पैसा कमा रहा है।
हाँ हाँ, slap me and give me five hundred rupees. हाँ हाँ हम्म करेक्ट हम्म <laughs> राइट
तो सर supply ऑफ सर्विस तो है, क्योंकि किसी और का फ्रस्ट्रेशन निकल रहा है। तो कुछ टॉलरेट करना, लॉस टॉलरेट करना भी होता है, मार्केट शेयर गिरना उसको टॉलरेट करना भी होता है।
हाँ हम्म हम्म करेक्ट
वैसी हर कोई कोई भी चीज़ है तो all those things will be covered under this point number E, और वो यहाँ पे supply of Service बनेगा।
हम्म supply of services. देखो ये चीज अभी यहाँ मत सोचने आना कि ये सप्लाई कैसे बना, ये सप्लाई तो बन गया है।
हाँ, क्योंकि वो तो हमने बहुत डिटेल में एक दो तीन सेशन में देख लिया कि सर सप्लाई कैसे बनता है।
हाँ करेक्ट, हाँ करेक्ट, हाँ मतलब कोई एक्ट था जो रिफ्रेन फ्रॉम एक्टिंग, अगर कोई अग्रीमेंट था और वो सप्लाई नहीं बन रहा था, तो यहां पर हम बात ही नहीं कर रहे उसके बारे में।
सप्लाई बनने के बाद ही हम यहाँ पे आ रहे हैं कि वो गुड्स का है या सर्विस का है। राइट, तो उसके एग्जाम्पल है तो वो आप अपने को देखने हो तो केबल ऑपरेटर है कि Sakharam has entered into agreement with a cable operator Atmaram that a Sakharam will not provide a cable connection in this specified areas, right, where Atmaram is providing.
हम्म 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 hmm hmm हाँ, specified area जहाँ आत्माराम काम करता है, correct. Hmm
Sir ऐसे क्यों रहते पता है? आ, आपको भी एक ऐसे दिमाग में आ जाना चाहिए कि केबल ऑपरेटर का जो धंधा है ना उसमें नेटवर्क बहुत बिछाना पड़ता है, कि वायरिंग्स है, इंस्टॉलेशन है, अपने मशीन्स रखने पड़ते हैं।
हम्म हम्म करेक्ट। हम्म
तो ये लोग एरिया पकड़ लेते हैं कि भाई सर एक सिटी है अहमदाबाद, उसका टेन परसेंट एरिया है ना, तो उधर देखोगे ना तो सर एयरलिंक ही चलता है, इधर जी टी पी एल चलता है, इधर टाटा स्काई चलता है।
हम्म करेक्ट correct correct
area wise क्यों चलता है सर? क्योंकि हर बंदा जाएगा तो उतना कॉस्ट ज़्यादा लगेगा।
करेक्ट.
जियो है तो उसने अपने अपने को पता है, हाँ जियो इतना बड़ा क्यों कर पाया था?
Hmm penetration, market penetration के लिए उसने सब करना है कर, हाँ।
क्योंकि वो चार लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट के साथ में पूरा वायरिंग केबलिंग करके आया था।
हम्म हम्म हम्म
बट हर बंदा वो कर पाएगा क्या सर?
सर बहुत जेन्युइन है। जैसे हमारे यहाँ पर भी इंटरनेट की इनिशियल डेज में इशू थी, तो एक कंपनी थी जो बहुत अच्छा इंटरनेट प्रोवाइड करती थी, तो मैंने उनको बोला, रिक्वेस्ट करा कि आप हमारे, मेरा घर का लोकेशन दिया, तो उन्होंने बोला कि यहाँ हमारे एरिया में अभी कोई एक्सेस पॉइंट्स नहीं है, तो हम अभी नहीं आएंगे, कुछ टाइम बाद अगर आएंगे तो आ जाएंगे।
हाँ राइट, एग्जैक्टली, हाँ हाँ। तो तो सर ये एक ये चल ही रहा है, ऐसा नहीं है, ये हर जगह पे हर सिटी में देखोगे ना तो केबल ऑपरेटर वाला तो स्टैंडर्ड है, same way internet वाला स्टैंडर्ड है, SIM cards वाला स्टैंडर्ड होता है।
हम्म हम्म correct correct correct
तो वैसे हर लोगों का कंपटीशन के अंदर भी एक अंडरस्टैंडिंग होता है कि लास्ट में तो अदानी और अंबानी दोनों तो फोन पे तो बात करते हैं भाई शांति से, मेरा मार्केटिंग का कॉस्ट लग, दोनों का कॉस्ट लग रहा है सर।
correct correct <laughs> हाँ, करेक्ट.
तो वो लोग एरियाज डिफाइन करते हैं एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से, इधर तू प्ले कर इधर मैं प्ले करूंगा।
Hmm correct
Okay, same way late delivery charges recovered from the supplier for non fulfilment of the contract.
okay
Sir ये अच्छा, ये भी अच्छा पॉइंट है, क्योंकि हम तो अभी ऐसे ही देख रहे थे कि किसी के साथ आ, मतलब ऐसा है कि आ, अलग हो, बट कोई नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट है वहाँ पे दिया गया है कि सर चार महीने में आपको मुझे ये सर्विस देनी है या तो गुड्स देना है, बट नहीं दिया तो पेनाल्टी लगेगा।
correct. हाँ, हम्म रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, हाँ। हम्म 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 करेक्ट.
तो पेनाल्टी क्या है सर? टॉलरेट किया मैंने act, एक सिचुएशन है कि चार महीनों में नहीं दे दोगे तो मैं वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड कर दूंगा, बट चार महीनों से मैं पंद्रह बीस दिन ऊपर जा रहा हूँ तो मैं मैं आपकी सर्विस को बेयर कर रहा हूँ कि चलेगा ठीक है, थोड़ा सहन कर लेते हैं, तो वो लेट डिलीवरी चार्जेस में कवर्ड अप हो जाएगा।
Tolerate a situation, correct, हाँ हाँ करेक्ट, तो पेनल्टी कर लगा सकते हैं हम। हम्म हम्म चलेगा, करेक्ट, एग्जैक्टली। हम्म
सेम विद नोटिस पे है from employee for a leaving the job before agreed period of notice for leaving the job.
हम्म hmm hmm
तो सर ये जो पॉइंट है हम स्केड्यूल थ्री में भी पढ़ेंगे।
ये बहुत अच्छा है, हाँ। हम्म
सबसे पहला स्केड्यूल थ्री क्या है? Negative list for the government, हमारे लिए तो अच्छा था।
negative list, correct, हमारे लिए पॉजिटिव लिस्ट।
हाँ, तो उसमें क्या है कि सबसे पहला एम्प्लॉय रिलेटेड आएगा, वहां पे मैं आपको लेके जाऊंगा सर।
<laughs> हम्म हाँ,
इसे बोलते हैं premature termination of the contract.
हम्म इसको है ना अपन है ना एम्प्लॉय वाला लेने के बाद वापिस एक बार देखेंगे, क्योंकि हाँ करेक्ट, वापिस, हाँ हाँ
वापस इधर आएंगे ही, हाँ अपन ऐसा कर ही रहे हैं कि ऊपर जाके नीचे जाते हैं वो सब करते हैं, तो इसे हल्का हल्का इधर छोड़ा है अपन, इन डेप्थ में वापस पढ़ेंगे।
हाँ हाँ।
और वापस है transfer of right to use any goods from a purpose. Sir ये राइट टू यूज हम बहुत बार पढ़ चुके हैं।
Correct
फर्स्ट पॉइंट में भी था कि गुड्स का ओनरशिप ट्रांसफर हो रहा है तो वो आएगा goods, supply of goods, but right to use है of the any goods तो सप्लाई ऑफ सर्विस आएगा।
correct. तो supply of goods आएगा तो वो supply of service आएगा। हाँ।
सेवन्थ पॉइंट देखते हैं, supply of goods by unincorporated association or a body of person to a member thereof for a cash deferred payment valuable consideration, वो सब ठीक है।
hmm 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 हम्म
तो सर ये क्या बोल रहा है कि अपन जहाँ पे रहते हैं उसका एक सोसाइटी रहता है, वो सोसाइटी कुछ सर्विसेज देती है, कुछ गुड्स देते हैं।
करेक्ट,
तो अगर goods दे रहे हैं तो सप्लाई ऑफ गुड्स होगा, services दे रहे हैं तो supply of सर्विस होगा।
okay, hmm correct, supply of service होगा। हाँ।
तो इसमें इन लोगों ने एग्जाम्पल भी दिया है कि एक सोसाइटी है वो अपने मेंबर्स को ए सी दे रहा है, तो सर वो क्या होगा, ए सी है गुड्स है तो सप्लाई ऑफ गुड्स है।
हम्म हाँ, सप्लाई ऑफ गुड्स है। करेक्ट,
ये भी एक ठीक ठाक पॉइंट है, अपने को सिर्फ याद कर पढ़ के छोड़ देना है।
हाँ
तो अपन ऊपर से जाते हैं कि कोई छूटा है कि नहीं, तो ये अपन अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन वाला देखा।
हाँ, करेक्ट
लास्ट सेशन में हमने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट देखा था और ये दूसरा पॉइंट देखा था restaurant service in depth देख लिया, अपना स्क्रीन भी कितना गंदा हो गया है।
correct correct,
<laughs> उसके पहले अभी अपन ने देखा कि कुछ काम ना करना is also is also supply of services.
exactly. और tolerate an act और situation, service,
I T software देखा,
supply of service बनेगा,
इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट देखा, वो भी सप्लाई ऑफ service बनेगा।
अगेन सर्विस बनेगा because it is permitting of the use of it.
हाँ
याद रखना परमानेंट ट्रांसफर हो सकता है अलग चीज हो जाए, बट यूज और टेम्पररी ट्रांसफर की बात चल रही है।
राइट। फिर अपन ने इन डेप्थ ये चीज़ पढ़ी थी, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड कुछ सर्विस, उसको हमने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के साथ लिंक किया था कंपोजिट सप्लाई के साथ में कि सर एक फेज है, कॉन्ट्रैक्टर है वो बना रहा है बना रहा है बना रहा है।
हम्म करेक्ट करेक्ट, हम्म हम्म हम्म
तो ये पहले अपन ने डब्ल्यू I P सीखा था क्योंकि हमें वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पता नहीं था।
करेक्ट, हाँ,
वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने के बाद हमने बोला सर W I P नहीं है सर, ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट है।
ये W I P नहीं, इसको वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट बोलेंगे,
तो ये वाला जो पोर्शन था उस पर GST लग रहा था, ये वाला जो पोर्शन था यहाँ पे GST नहीं लग रहा था क्योंकि यहाँ पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट के बाद वाला पोर्शन, यहाँ से बाद वाला और यहाँ से ऊपर वाला, ये दो पोर्शन में एक स्केड्यूल टू में यहाँ पे कवर्ड अप होता है और दूसरा स्केड्यूल थ्री में कवर अप हो रहा है।
उस पर GST एप्लीकेबल होता है। करेक्ट, क्योंकि वो सप्लाई नहीं बन रहा था, क्योंकि वो गुड्स नहीं है। हाँ, हम्म करेक्ट, हम्म हम्म
वो अपन वापस एक बार देखेंगे तो अभी इधर इसे छोड़ देते।
हम्म हम्म हम्म
उसके पहले रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी देखा था हमने, पचास बार देख लिया,
हम्म correct sir,
from the day one देख रहे हैं वो अपन।
डे वन देख रहे हैं अपन। हाँ,
बाद में देखा था ट्रांसफर ऑफ बिजनेस असेट है, बिजनेस असेट ट्रांसफर किया है, ट्रांसफर्ड और डिस्पोज्ड ऑफ।
करेक्ट,
यहाँ पे डाउट आया था कि सर टेम्पररी परमानेंट क्या है, तो हर ट्रांजैक्शन को कवर करने के लिए इधर सिर्फ ट्रांसफर लिखा है।
हम्म हम्म करेक्ट,
इसे कनेक्ट किया था अपन ने स्केड्यूल वन के साथ में कि उधर भी कुछ ऐसा था कि जहाँ पे असेट खरीदी हो I T C नहीं लिया कर, हाँ विदाउट कंसिडरेशन वाली बात थी, तो उसके साथ लिंक करना है तो वो सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा।
वन के साथ, करेक्ट, परमानेंट ट्रांसफर और डिस्पोजल, करेक्ट करेक्ट,
क्योंकि हमने क्या देखा था इधर कि सर मैं चैरिटी में मोबाइल दे रहा हूँ, मेरी इंटेंशन तो सर्विस वाला था, तो सर ये गुड्स है कि नहीं है, तो फिर सब गुड्स दे रहे तो गुड्स है, ये चैरिटी वैरिटी नहीं है।
हाँ, करेक्ट, सर्विस है, सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। हाँ <laughs>
बाद में देखा था ट्रीटमेंट और प्रोसेस, मेरे गुड्स थे, मैंने यश भाई को भेजा था कि सर हाँ ये डाइंग करके दे दो, उसके लिए भेजे थे, उन्होंने मुझे कलर और डाइंग करके वापस दे दिया, तो वो क्या था, treatment on the goods supply of service बना था।
करेक्ट, खाली ट्रीटमेंट करने के लिए और वापस मैंने दे दिया। करेक्ट, हाँ, hmm, करेक्ट,
उसके पहले लैंड बिल्डिंग वापस आ रहा है ये <laughs> उसमें नया क्या सीखा था, ईजमेंट का सीखा था।
ये बहुत बार देख चुके हैं। हाँ, ईजमेंट वाला पॉइंट सीखा था।
हाँ, वो अपन ने बहुत डेप्थ में देखा कि ईजमेंट मतलब थोड़ा benefit of the plot कि मेरे एंट्री करने के लिए मुझे फ़ायदा करवा रहे हैं, तो उसका कुछ पेमेंट कर रहा हूँ, तो वो भी supply ऑफ सर्विस बनेगा।
correct, correct, करेक्ट, हाँ, सर्विस बनेगा।
और ट्रांस, ये तो एकदम इजी वाला था, गुड्स है तो goods, यूजेज है तो सर्विस।
करेक्ट, ये तो एकदम plain vanilla cases थे इसके अंदर। हाँ
फ्यूचर डेट वाला अच्छा था कि हायर परचेज है तो वो गुड्स में आएगा, और हायर परचेज के साथ में क्या देखा था, sale on approval basis अगर वह है, सेल ऑन रिटर्न बेसिस है तो वो भी कवर्ड अप होगा।
हाँ हाँ, तो supply ऑफ गुड्स बनेगा, sale on return basis.
तो यहाँ पे हमारा सेक्शन सेवन का सब सेक्शन वन है, one है बोले तो schedule to completely खत्म होता है।
Correct, okay, two, करेक्ट.
ओके सर,
अब सर नेक्स्ट अपन क्या देखेंगे?
सर ये तो खत्म हो गया, बट हमें पता है कि सेक्शंस लिखने के बाद फिर भी अगर कुछ क्लैरिफिकेशंस रह गए तो गवर्नमेंट हमें क्लैरिफिकेशंस के तौर, सर्क्यूलर्स के तौर हमें क्लैरिफाई करती है कि सर इसमें ऐसा करना, इसमें ऐसा करना।
हम्म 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 सर तो मेरा एक यहाँ पर क्वेश्चन आपके लिए पहले आना चाहिए सर, ये सर्कुलर्स बेसिकली होते क्या है?
हाँ जी,
What are circulars, what are notifications if at all अगर गवर्नमेंट से आते हैं।
राइट
और अगर एक बंदा है, मतलब इसमें सर दो क्वेश्चन है, अगर एक बंदा है जिसको idt कॉम्प्रिहेंसिवली सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ना, even real life point of view से वो उसकी प्रैक्टिस कर रहा है, तो उसको क्या क्या चीज़ों का ट्रैक रखना पड़ता है?
राइट
जैसे उसको डायरेक्ट जो है वो तो पढ़नी रहती होगी, प्लस उसको ऐसा डेली बेसिस पर सर क्या चीज़ चेक करते रहना चाहिए जिससे उसे अपडेशन मिलते रहे?
राइट। सर आपने जो डाउट पूछा ना वो एकदम रिक्वायर्ड है, बट सर जो सिर्फ एकेडमिकली पढ़ते हैं ना वो उतनी गहराई में नहीं जाते, वो बाद में सीए बनने के बाद दो साल तीन साल बाद पता चलता है कि सर इसका इतना इंपॉर्टेंस है, इसका इतना इंपॉर्टेंस है।
हम्म हम्म करेक्ट, हम्म हम्म
तो सर एक बार अपन आपने पूछा है तो ये एक बार देख लेते हैं, दो मिनट का डिस्कशन कर लेते हैं, सिलेबस का पार्ट ही है, क्योंकि अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना तो बोलते हैं कि सर बुक के बाहर, पर बुक के बाहर नहीं है, आप लॉ पढ़ रहे हो तो ये तो है ही।
करेक्ट करेक्ट, हम्म हम्म करेक्ट, हाँ,
ओके, तो सर जब कोई भी एक्ट बन रहा है ना तब वहाँ पे सबसे पहले तो सर एक्ट आता है, एक होता है हमें पढ़ हमें क्या क्या पता है ना वो एक बार लिस्ट आउट करता है, एक होता है रूल्स,
हम्म ओके, हाँ, राइट,
एक होता है अपना नोटिफिकेशंस,
करेक्ट,
एक होता है सर्क्यूलर,
ओके,
और कुछ रहता है सर मोस्टली तो सर यही है।
इसके अलावा और नहीं आता सर, यही चार है। हाँ,
हाँ, एक होता है इसके पहले आ, पेपर वर्क्स रहता है
हम्म ओके, ये सर नया है, पेपर वर्क क्या है?
कि हाँ मतलब आ, जब एक्ट बन रहा है, रूल्स बन रहा है, उसके पहले जो सारे वो लोग डिस्कशंस करते हैं तो उसका हाँ उस हाँ मतलब कोई एक्ट बन रहा है तो मीटिंग्स हो रही है पार्लियामेंट्स में, तो जो उसका ड्राफ्टिंग हो रहा है ना, तब उसके इंटेंशन क्या है ना वो लिखे हुए आते हैं।
हम्म हम्म ओके, उसका जो मिनट्स है उसको पेपर हाँ। हम्म। करेक्ट। हाँ। हाँ। हम्म। करेक्ट।
तो वो सब चीज़ें एकदम हाई लेवल की है कि अगर एक्ट में कोई पॉइंट पे मेरे मुझे डिबेटेबल लग रहा है, ओके, कि इधर भी गिर सकता है ये प्रोविजन और इधर भी जा सकता है, तब अपन ने फर्स्ट सेशन में देखा था कि अपन वो इंटर में चला गया, आपने बोला था कि आ, किसी भी एक्ट को कैसे पढ़ना है, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट करके एक चैप्टर चैप्टर है, तो वो बोलता है कि सर कभी भी किसी एक्ट को, रूल्स को, रेगुलेशंस को पढ़ना है तो वो बोल रहा है इंटेंशन ऑफ the law क्या है, Intention of law maker क्या है, कि उसने जब सोचा तब उसका हाँ तब उसका माइंडसेट क्या था, क्योंकि अगर कोई एक्ट पंद्रह साल पहले बन रहा है तो वहाँ से दो साल तीन साल क्या फ्यूचरिस्टिक ओपिनियन के साथ होता है, फिर मार्केट पूरा चेंज हो जाएगा ना तो सिनेरियो चेंज हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। इधर भी गिर सकता है। हम्म। करेक्ट। एग्जैक्टली। स्टैट्यूट है। हाँ। exactly. हम्म। तब उसने क्या सोच के ये बनाया था। हम्म। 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 हाँ।
बट तब क्या था ना, वो सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर फोकस करती है जब इतने डिबेटेबल केस आता है कि उस दौरान ये माइंडसेट था, ये सर्कमस्टेंसेस थे और वैसे एक्ट लिखा गया।
हम्म। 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 करेक्ट।
तो वो सारे पेपर्स है ना, वो भी जो अच्छे एडवोकेट्स है हाई लेवल पे, वो वो भी लेके आता है सर।
हम्म। हम्म। सर ये बहुत मस्त पॉइंट आपने बोला, क्योंकि ये पॉइंट सर मुझे भी पता था कि हमेशा अगर कोई भी, और ऐसा होता ही है कि सेक्शन के ना मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस निकल जाते हैं, इवन दो लॉ मेकर एक ही इंटेंशन से बनाना चाहता था, पर इंग्लिश is English, तो कई बार ऐसा होता है कि उसके ना मल्टीपल इंटरप्रिटेशन निकलते हैं।
हाँ हाँ जी, हाँ, राइट राइट,
तो ये लाइन सर मैंने बहुत बार देखी थी कि जब एक सेक्शन का मल्टीपल इंटरप्रिटेशन निकलता है तो focus on the intent of law maker rather than what is making sense to you.
हाँ, right, हाँ,
तो ये मेरे को लाइन हमेशा पता थी, पर मुझे ये नहीं पता था कि इंटेंट ऑफ लॉ मेकर में कहाँ से ढूंढूं।
राइट, वो उन हाँ कि उनके पेपर्स है, उनके वर्किंग्स है, वो बाकायदा मिल जाते हैं।
तो वो है ये पेपर्स। हाँ। करेक्ट। हम्म।
अपन अगर आर I T करेंगे ना तो भी मिल जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर ये हमें पता रहना चाहिए कि इंटेंशन ऑफ लॉ मेकर सब, और अपन ने एक वर्ड सुना है सी पी टी में कि substance over form, Accounts में पढ़ रहे थे, अकाउंट्स ही था कि एमलो में था, हाँ, कि सब्सटेंस मतलब जो दिख, फॉर्म मतलब जो दिख रहा है, दिख रहा है वो नहीं, वो पर्दे के पीछे क्या है सर।
हम्म। हम्म। form. एग्जैक्टली। अकाउंट्स में था सब्सटेंस ओवर फॉर्म। हम्म। हम्म। सब्सटेंस मतलब पर्दे के पीछे देखने की कोशिश करो कि रियल इंटेंशन क्या था।
एग्जैक्टली यही हम बोल रहे थे कि पर्दे के पीछे क्या है, तो सब्सटेंस क्या है, मतलब दिमाग में अरुण जेटली ने बनाया था तो सर अरुण जेटली क्या सोच रहे थे, वैसे सोचना और इंटरप्रेट करना इतना आसान लगेगा ना सर।
हाँ। हम्म। करेक्ट। करेक्ट। हम्म।
ये तो उन्होंने भी चाय पीते पीते बनाया है, तो हमें पढ़ना भी वैसा ही है।
हम्म। <laughs>
अगर पता चल गया आप कैसे सोच रहे हो, ये सब जाने दो।
करेक्ट। हाँ।
ca final का पेपर जो डिज़ाइन कर रहा है उसका माइंडसेट पता चल गया कि ये कैसे क्वेश्चन ढूंढता है, तो फिर आप अपने को आंसर करना कितना Easy बन जाएगा।
हम्म। हम्म। Correct. Exactly right.
<laughs> तो उनके माइंडसेट से पढ़ेंगे ना तो अपने को सब इजी लगेगा, और अगर टैक्स पेयर के माइंडसेट से देखोगे ना तो सब डिफिकल्ट लगेगा, हर जगह पे टैक्स है, टैक्स है, नेगेटिविटी से भर जाओगे।
करेक्ट. हम्म। हाँ।
तो हमेशा हमें पढ़ना है from the point of view of law maker.
Law maker.
Okay, तो हम बहुत आगे गए। तो सबसे पहले होता है एक्ट।
हम्म।
एक्ट में सर क्या होता है कि एक पूरा सब्सटेंस ऑफ the law आ जाता है कि लॉ क्या कहना चाहता है, कंसेप्ट, फंडामेंटल्स, हर चीज़ आ जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
रूल्स के अंदर सारे प्रोसेस आते हैं, क्योंकि एक्ट का वेट क्यों बढ़ ना जाए, एक्ट बहुत बड़ा ना हो जाए और उससे अपना फोकस हिल ना जाए, इसके लिए जो प्रोसीजरल पार्ट है, कंप्लायंस वाले पार्ट है, रूल्स है, एनेक्सर है, कि जो समझाना है कि ये ऐसे ड्राफ्ट करना है, वो सब चीज़ें रूल्स के अंदर आ जाएगी।
हम्म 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 हम्म
और एक चीज़ रहती है स्केड्यूल।
हम्म
स्केड्यूल्स क्या रहते हैं, जिसमें लिस्ट दिए होता है कि सर gst के रूल्स के अंदर स्केड्यूल दिए गए हैं कि रेट ऑफ gst क्या रहेंगे।
करेक्ट। हम्म जैसे अभी आपने देखा स्केड्यूल वन स्केड्यूल टू, उसको सेक्शन में लिखा जा सकता था, पर सेक्शन आप सोचो कितना बल्कि हो जाता।
हाँ हाँ, सेक्शन बड़ा हो जाता है और उसका फोकस क्या है, सेक्शन क्या बता रहा है कि ये है कि नहीं है, ओके।
हम्म हाँ, करेक्ट
फिर डेप्थ में जाना है तो रूल्स पढ़ो, डेप्थ में जाना है स्केड्यूल पढ़ो, वैसे।
करेक्ट। स्केड्यूल पढ़ो, लिस्ट देखना है स्केड्यूल पढ़ो।
तो sir act, rules and schedule एक ही सेम लेवल पे आता है,
हम्म हम्म करेक्ट, मतलब इनका वेटेज सेम है।
वेटेज सेम है। अगर एक्ट बोल रहा है, रूल्स बोल रहा है, हमेशा एक्ट ओवरवे करेगा from the rule, but act और रूल ऐसे तो सेम ही है।
hmm hmm पैरेलल बेसिस पे ही होते हैं।
हाँ, क्योंकि एक्ट को इन लाइन करके ही रूल बनाया गया, बट अगर minor mistake in the rule रह गई है, टाइपिंग एरर या कुछ भी रह गया, तो एक्ट को कैसे लिखा है ना, वो इंटेंशन ढूंढना है।
हम्म रूल बनाया जाता है। हम्म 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 करेक्ट
ओके, मतलब रूल है, एक्ट है, रूल है, स्केड्यूल्स है, हर चीज़ एक लेवल के ऊपर।
करेक्ट। ये ये निन्यानवे परसेंट अलाइंड होएंगे ही।
हाँ, ऐसा ही है, हाँ ऐसे ही रहेगा।
हम्म
और बाद ये बन जाने के बाद बहुत स्पीड में एक्ट बनते हैं अपने यहाँ, आते स्लो है बट बनते स्पीड में है <laughs> क्योंकि अप्रूवल दिया है ना, फिर मोदी साहब बोलते हैं एक्ट चाहिए, एक्ट चाहिए अपने, फिर एफ एम होते हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर कि भाई बनाओ, प्रिंटिंग में डालो ये सब, तो उसमें कुछ एरर्स रह जाएगी, कुछ स्टेक होल्डर्स की इच्छा के विरुद्ध हो जाएगा, तो वो लोग अमेंडमेंट्स देते हैं विया नोटिफिकेशंस।
हाँ करेक्ट। हम्म बनते बहुत तेज है। हाँ हाँ correct करेक्ट करेक्ट. ओके.
एक्ट में कोई चेंज करना है, रूल्स में कोई चेंज करना है, तो they do the amendments and updations via notification.
Hmm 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 hmm
तो सर नोटिफिकेशन का भी इतना ही इम्पोर्टेंस है जितना act, rules and regulations का है।
hmm hmm regulations का है, बराबर।
तो नोटिफिकेशन क्या है सर? नोटिफिकेशन हमेशा मोस्टली बाद में आएगा, एक्ट बन जाने के बाद में आएगा, क्योंकि कुछ भी अमेंडमेंट करना है तो आएगा नोटिफिकेशन।
हम्म हम्म बाद आएगा। हम्म नोटिफिकेशन के अंदर।
तो सर नोटिफिकेशन पता चल गया, रूल्स रेगुलेशन पता चल गया, बाद में क्या रहेगा sir?
Circular, हाँ
Circular sir, circular C and circular C से क्लैरिफिकेशंस कि स्टिल कोई डिबेटेबल पॉइंट रह गया और वहाँ पे गवर्नमेंट को स्टैंडर्ड आंसर नहीं करना है, तो वो सर्क्यूलर्स पास ऑन करेगा कि इसमें ऐसा ट्रीटमेंट करना है, इसमें ऐसा ट्रीटमेंट करना है।
करेक्ट। हम्म हम्म करेक्ट। हम्म
एक लॉ नहीं बना रहा है, क्लैरिफिकेशंस दे रहा है।
हम्म
तो सर एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि सर्क्यूलर का लीगल एग्जिस्टेंस क्या है। तो ये बाइंडिंग
हम्म Correct.
Upon department होता है।
Binding upon the department, not on the user.
हाँ, और टैक्स पेयर जो है उसके लिए ये ऑप्शनल है कि सर टैक्स पेयर को बेनिफिशियल होगा तो वो एक्सेप्ट करेगा, टैक्स पेयर को बेनिफिशियल नहीं है तो वो उसे जाना तो सर्क्यूलर के तौर पे ही पड़ेगा, बट उसे अगर अगर अलग जाना है तो फिर वो अलग ट्रीटमेंट देगा अपने बुक्स में, रिटर्न्स में gst के, और उसे फिर कोर्ट में फाइट करना पड़ेगा।
Tax payer पे नहीं। हम्म। ओके। करेक्ट। करेक्ट। हम्म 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 हम्म। कोर्ट में फाइट करना पड़ेगा अपना केस कि क्यों आपके लिए ये सर्कुलर नहीं लगना चाहिए या क्यों आपके लिए ये चीज नहीं है।
हाँ <coughs> एग्जैक्टली। तो circulars are always binding on the authorities, department है और गवर्नमेंट है, हाई कोर्ट के ऊपर बाइंडिंग है।
Department. Correct. हम्म
बट सर्क्यूलर्स का अगर मुझे बेनिफिट मिल रहा है तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ ऑफिसर को कि ये सर्क्यूलर से मुझे बेनिफिट मिल रहा है।
हम्म हम्म। तो एज पर सर्कुलर this जो मैंने ट्रीटमेंट करा है वो सही है।
हाँ, तो ऑफिसर ना नहीं बोल, मतलब मेरी पार्टी है, मैं प्रैक्टिस में हूँ सर, एक्स और वाई दो पार्टी है मेरी, ओके।
हाँ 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 हाँ
एक सर एक सर्क्यूलर है, उसके कारण एक्स को फायदा हो रहा है, मेरी एक पार्टी है एक्स, उसको फायदा हो रहा है और वाई को नुकसान हो रहा है।
हाँ। करेक्ट। एक क्लाइंट है आपका एक्स। हाँ। ओके।
सेम सर्क्यूलर है, मेरी ही पार्टी है और सेम ज्यूरिसडिक्शन में ऑफिसर भी सेम है, ओके।
हाँ हाँ। करेक्ट।
तो एक्स को फायदा हो रहा है तो मैं आज जाऊंगा फायदे और सर्क्यूलर के हिसाब से पूरा सर्क्यूलर लिस्ट कर दूंगा, सर ऐसे मेरे स्क्रूटिनी में आपको जाना है, क्योंकि सर्क्यूलर डिपार्टमेंट खुद बोलता है कि सर सर्क्यूलर में ऐसा बोला इसके ऊपर gst नहीं लगेगा, ओके डन।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो ऑफिसर ने बोला ओके gst इसके ऊपर ऐसे ट्रीटमेंट करते आपको ये फ़ायदा हो गया।
हम्म हम्म। करेक्ट।
दूसरे दिन मेरे पास वाई आया, उसे ये चीज़ चुभ रही है, इससे नुकसान हो रहा है, सेम लाइन से एक को फ़ायदा हो रहा है, एक से नुकसान हो रहा है।
हाँ। करेक्ट। हम्म। नुकसान हो रहा है।
तो मैंने बोला ठीक है, इसके ऊपर एक्ट रूल्स में तो नॉर्मल है, सर्क्यूलर में बोला है कि आपको नुकसान हो सकता है, बट अगर आप चाहो तो अपन और आगे जा सकते हैं।
हम्म। करेक्ट। आगे जा सकते हैं। करेक्ट।
तो सेम ऑफिसर के पास मैं जाऊंगा और लिखूंगा ये वो वाली लाइन, मतलब ये सुप्रीम कोर्ट का सेटल्ड लॉ है कि सर्क्यूलर is binding on, आप गूगल भी करोगे तो मिल जाएगा, circular are always binding on the authorities, and ऐसा ही लिखा है कि अगर असेसी को फ़ायदा हुआ तो वो Optional है कि वो बेनिफिट के लिए यूज़ कर सकता है, Still उसे डाउट है तो वो आगे कोर्ट प्रोसीडिंग कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। Optional to the tax payer. Hmm. Correct. हम्म हम्म।
तो मैं, मैं हाँ अपील में जाएगी, तो मैं ऑफिसर को बोलूँगा सर इधर तो मुझे नुकसान हो रहा है, तो officer has a no right to say me sir कल ही आए थे, एक में आपने ये यूज़ किया, एक में आप आप यूज़ ये यूज़ कर रहे हो, बोल भी नहीं सकता।
मतलब वो अपील्स में बात आगे जाएगी। हम्म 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 हम्म। और ऑफिसर आपको बोल नहीं सकता यार सर्कुलर आ गया ना बात फाइनल हो गई, वो भी आपको नहीं बोल सकता।
हाँ, क्योंकि से, सेम के राज भाई आप कल आए थे तो ये बोल रहे हो, आज बोल आ रहे हो तो ये बोल रहे हो, तो सर वो भी नहीं बोल सकते ऑफिसर।
हम्म। <laughs> करेक्ट।
ओके सर, तो ये अपने को पूरा क्लियर हो गया कि एक्ट क्या है, रूल्स क्या है, Circular notification.
करेक्ट करेक्ट।
तो अभी इन लोगों ने सर्कुलर दिया है, clarified the taxability of tenancy right joint venture and P S L C.
हम्म okay hmm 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 हम्म
तो ऐसे केसेस में क्या होगा ना, उसका सर इन लोगों ने सर्कुलर दे रखा है।
हम्म करेक्ट। और सर निन्यानवे परसेंट ये बहुत स्पेसिफिक यूज केस होते हैं ना जब सर्कुलर ये लोग दे रहे होते हैं।
हाँ जी, हाँ, मतलब किसी भी लोगों का, मतलब इसमें क्या होता है कि टैक्सेबल कोई भी चीज़ आएगी ना तो टेक्सटाइल वाले आएंगे कि सर नहीं नहीं हमारे साथ गलत कर दिया, गलत कर दिया।
हम्म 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 हम्म
तो एक्ट बन रहा है जेनरिक, तो स्पेसिफिक पॉइंट को ट्रिगर करने के लिए, सॉल्व करने के, रिजॉल्व करने के लिए ये लोग है ना सर्कुलर के तौर पे देते हैं कि सर टेक्सटाइल वालों तुम लोगों के लिए सर्कुलर दे दिया।
हम्म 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 क्योंकि जब वो एक्ट बना रहे हैं तो वो कोई एक पर्टिकुलर लाइन ऑफ बिजनेस, एक पर्टिकुलर सप्लाई चेन को ध्यान में रख के नहीं बना रहे, वो पूरे इंडिया के लिए बना रहे हैं।
हाँ हाँ, होलिस्टिक व्यू रखते हैं।
और अगर उस केस में ये जेन्युइन होता है, याद रखना कि अगर कोई जनरल रूल है जो सबके लिए सही है, पर कई बार ऐसा होता है कि रूल जनरल है, सबके लिए सही है, पर आप स्पेसिफिकली आपके लिए वो गलत हो रहा है और वो आपके लिए जेन्युइनली गलत ही हो रहा है, तो आप जाकर बोल सकते हो उस चीज के अंदर, और उस चीज के लिए बाद में आता है ये सर्कुलर।
Right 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 right, एग्जैक्टली. हाँ
तो सर्कुलर्स को समझना पार्ट ऑफ the reason की टफ होता है, उसका रीजन ये है कि सर्कुलर समझने के लिए पहले उस सर्कुलर के पीछे हाँ क्या इंडस्ट्री थी, क्या प्रॉब्लम थी, क्यों वो हुआ था बात विवाद, वो समझना भी पड़ जाता है।
हाँ, स्पेसिफिक टू इंडस्ट्री है। हाँ हाँ हाँ। और सर आप लिटरल सर्कुलर पढ़ोगे ना तो उसमें लिखा भी होगा कि ऐसे क्वेश्चंस रेज हुए थे।
हाँ
मतलब अभी के सर्कुलर इतने अच्छे आ रहे हैं, पहले इतने अच्छे नहीं आ रहे थे।
हाँ हम्म
पहले इधर इश्यूज आता है, फिर उसका रिजोल्यूशन आता है।
हम्म हम्म
मतलब सर्कुलर का फॉर्मेट भी गवर्नमेंट ने चेंज किया है कि इश्यूज ऑफ the industry करके एक आता है, फिर उसका आ, लिखा होता है ऐसे ऐसे होगा।
करेक्ट
अपने बुक में तो सीधा छाप दिया है कि उतना गहराई में नहीं जाते ये लोग, बट आप गूगल करके सर्कुलर्स पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा कि सर कितना अच्छा लिख रहा है, क्योंकि हर इंडस्ट्री का हमें न्यूज़ तो अपन रखते नहीं है, बट जब पार्टी आएगी तभी अपन पढ़ते हैं, तो अपने को सब पता चल जाएगा।
करेक्ट हाँ करेक्ट हाँ करेक्ट करेक्ट हाँ एग्जैक्टली
तो sir first circular clarification, clarification कौन से पढ़ रहे हैं कि सर गुड्स बने गया सर्विस, तो वो सब पढ़ रहे हैं अपन।
हम्म सर्विस बनेगा।
तो टैक्सेबिलिटी ऑफ टेनेंसी राइट, और ये सर्कुलर जनरल है, इसमें सप्लाई रिलेटेड भी बोलेंगे कि सप्लाई बनेगा कि नहीं, वो भी इस, इसके अंदर ही कवर्ड अप हो जाएगा।
हम्म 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 ओके
तो सर टेनेंसी राइट के ऊपर ये लोग समझाना चाह रहे हैं।
हम्म हम्म
तो सर टेनेंसी राइट पढ़ने से पहले एक ब्रीफ दे देता हूँ।
हम्म
टेनेंसी राइट में क्या होता है सर, एक होता है ओनर
ओके
जिसका एक जगह है, मतलब एक फ्लैट है, मकान मालिक है, नॉर्मल तौर पे देखे अपन तो उसका ओनरशिप है, और वो लीज पे देता है to mister X.
ओके हम्म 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 Hmm
Tenancy इधर टेनेंट टेनेंट यूज़ कर रहे हैं तो अपन ऐसे बोल रहे हैं कि एज अ टेनेंसी वो दे रहा है मिस्टर एक्स को।
करेक्ट करेक्ट
और कुछ स्टेट में अभी अपन जो देख रहे हैं ना वैसा मैकेनिज्म है कि अच्छे खासा रेंटल रेंटल का इधर इन लोगों ने टर्म यूज़ किया है टेनेंसी प्रीमियम।
हम्म ओके।
अच्छा खासा रेंटल देके मिस्टर एक्स इधर आ गया कि सर मैं पाँच साल तक यहाँ पे रहूँगा, ओके पाँच साल तक इधर रहूँगा, बट अभी ऐसा हो रहा है कि मिस्टर एक्स को वाई मिल गया।
हम्म हम्म ओके।
वो बोल रहे हैं सर आप इधर दस हज़ार रुपये पर मंथ पे कर रहे हो ना, मैं आपको पंद्रह हज़ार दे देता हूँ, तो क्या आप मुझे ये सबलीज करोगे क्या?
हम्म हम्म ओके, मतलब बेसिकली एक तरीके से सब रेंट वाला सिस्टम हो गया कि मैंने आपको दिया और आपको मेरे से भी बढ़िया एक टेनेंट मिल गया जो उस प्रॉपर्टी में रख सकते हैं।
हाँ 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 राइट। तो सर ओनरशिप किसका है? ओनरशिप तो मिस्टर ओनर का है, मिस्टर ओनर नाम यूज़ करेंगे, X Y Z mister owner है।
ओनरशिप तो ओनर का ही है। हाँ। हम्म correct. हम्म
बट उन्होंने तो मुझे दे, मैं अगर एक्स हूँ तो मुझे दे दिया दे दिया पाँच साल के लिए, हर मुझे हर और पाँच साल का फिक्स है, दस हज़ार ही देना है मुझे पाँच साल तक लगातार दस दस हज़ार।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
मुझे एक बंदा मिल गया पंद्रह हज़ार वाला, मैं तो कहीं पे और पे भी रह लूँगा, आठ दस हज़ार वाला नहीं आठ हज़ार वाला ढूंढ लूँगा।
हाँ। करेक्ट। <laughs>
तो सर पंद्रह हज़ार मुझे मिल रहा है तो, और ये एक चीज़ हो गई मुझे मिल रहा है, एक और हो सकता है कि सर ओनर को ही मिल गया, ओनर को ही मिल गया कि सर आ, ये मिस्टर एक्स के साथ तो बहुत सस्ता धंधा हो गया, ये वाई और ढूंढता ना तो वाई मिल गया मुझे, ये पंद्रह हज़ार दे रहा है।
हाँ। हाँ, मिस्टर ओनर को मिल रहा हो। हाँ। हम्म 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 ओके।
तो ओनर आता है, ये जो सर्कुलर फ्रेम हुआ है ना, ये ये पर्सपेक्टिव से किया है कि अगर ओनर आ गया और वो बोलता है कि सर ये जो वाई है, मेरे पास एक और बंदा है लेने वाला, अपना तो दस हज़ार में नक्की हुआ था, एक आप कहीं और चले जाइए, मैं आपको दो हज़ार रुपये और दे दूंगा, मतलब आपको दस हज़ार देने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आप दस हज़ार में किसी और जगह पे ढूंढ लेना, बट यहाँ पे जो मुझे पाँच हज़ार का फ़ायदा हो रहा है ना, उसमें से मैं आपको दो हज़ार दे दूंगा।
हम्म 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 करेक्ट। हम्म करेक्ट। हम्म करेक्ट।
तो ये जो दो हज़ार दे दूंगा उसके ऊपर टैक्स लगेगा कि नहीं ना, उसकी बात चल रही है।
हम्म आ रही है।
अपन पढ़ेंगे ना तो ऊपर से लेकर नीचे तक जाएंगे, पूरा क्लियर हो जाएगा, एकदम सिंपल चीज़ है।
हम्म हम्म
तो पढ़ते हैं, Pagdi system, transfer of tenancy right against the tenancy premium.
hmm hmm
Tenancy premium मतलब दो हज़ार रुपये is a prevalent in some state.
हम्म Hmm
Okay, in a pagdi system the tenant acquires the tenancy right in the property against the payment of tenancy premium.
hmm Hmm
The landlord may be the owner of the property, but the possession of the same lies with the tenant, Mister X.
hmm Correct.
The tenant pays the periodic rent दस हज़ार रुपये to the landlord as long as he occupies the property. The tenant also usually has an option to sell the tenancy right.
hmm
Option to sell मतलब मैं यहाँ पे X बन के इधर नहीं रहूँगा, मैं ये मेरा राइट है पाँच साल वाला, वो मैं सेल करता हूँ At a cost of दो हज़ार रुपये पर मंथ, या कोई भी लमसम कोई भी अमाउंट हो सकता है।
हम्म हम्म correct. हम्म
Option to sell the tenancy right of the said property and in a such cases he has to share the percentage of the proceeds with the owner of land as a laid down in their tenancy agreement.
hmm hmm
मतलब दोनों तरीके से बात कर रहा है, मुझे भी कोई बंदा मिल सकता है या तो ओनर को भी मिल सकता है।
agreement. हम्म हम्म ओनर को भी कोई मिल सकता है।
आगे बढ़ेंगे तो ओनर के पर्सपेक्टिव से वापस आ जाएगा।
हम्म
ड्राफ्टिंग इतना अच्छा नहीं करते ये लोग।
हम्म
Alternatively, the landlord pays the tenant the prevailing tenancy premium to get the property vacated.
hmm Vacated, कि मतलब उसको खाली करने के लिए ये जो दो हज़ार रुपये का आप जो पेमेंट दे रहे थे कि भाई देख मेरे को और भी अच्छा टेनेंट मिल गया है जो मेरे को ज़्यादा भाड़ा देने वाला है, और मैं समझ सकता हूँ कि मैंने तेरे से पाँच साल की डील करी थी, तो एक काम कर तू ये थोड़ा सा ले पैसा और तू वेकेट कर, तू दूसरी जगह ढूंढ ले।
ये important है। दो हजार रुपये, हाँ हाँ हाँ, कुछ अच्छी जगह पे ढूंढ लो, मेरे मुझ मेरे से अच्छी जगह ढूंढ लो।
<laughs>
It has been clarified that the activity of transfer of tenancy right against the consideration is squarely covered under the supply of services liable to G S T.
hmm
एक थंब रूल दे दिया कि gst लगेगा, gst लगेगा, ये हमने टैक्स पेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से लगाया है।
हम्म हम्म supply भी बना, gst भी बन गया और supply ऑफ सर्विसेज भी, भी बनेगा।
हाँ, सर्विस भी बना, एग्जैक्टली। ओके, तो अपन वापस यहाँ से वापस पढ़ते हैं। अल्दो the stamp duty, हम ये क्यों पढ़ रहे हैं वो अभी देखते हैं।
हम्म
Although the stamp duty and registration charges have been levied on such a transfer of tenancy right, it shall still be subject to G S T.
hmm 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 हम्म
Sir, stamp duty और रजिस्ट्रेशन चार्जेस एक लाइमैन की तरह देखे तो इमूवेबल प्रॉपर्टीज पे लगता है।
हम्म प्रॉपर्टी ही लगता है। हाँ
तो सर ऐसा डाउट आने का रीज़न ये है कि सर इसके ऊपर तो स्टैम्प ड्यूटी लग रहा है, रजिस्ट्रेशन चार्ज लग रहा है, तो क्या gst लगेगा क्या?
हाँ हाँ
यहाँ से ये अपन ने सोचा ना कि क्वेश्चंस कहाँ से अराइज हुआ, ये सब बोलने की ज़रूरत थी नहीं। अगर पैसा कमा रहे हो तो आपको gst भरना पड़ेगा, बट यहाँ पे बोल रहे कि स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन चार्ज है तो भी वो gst लगेगा कि merely because a transaction or a supply involves the execution of document which may require the registration or a payment of registration fees and stamp duty would not preclude, preclude मतलब सब exclude them from the scope of supply.
करेक्ट। हम्म हम्म hmm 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 हाँ, supply,
ये आपको scope of supply से बाहर नहीं करेगा।
correct.
Okay sir, ये आपको पता चल गया। और इधर बोला है कि ये supply ऑफ सर्विस बनेगा, ये तो अपन ने पढ़ा ही है ऊपर, राइट।
And the transfer of tenancy right cannot be treated as a sale of a land or building.
हाँ, वो sale of land and building नहीं नहीं बनेगा, नहीं बनेगा।
Correct. हम्म नहीं बनेगा। हम्म और इसीलिए वो नेगेटिव लिस्ट का काम नहीं होएगा, वो आपके लिए एक supply बनेगा, और supply बनते ही हमने ये भी क्लैरिफाई कर दिया कि सप्लाई ऑफ सर्विस बनेगा।
ओके सर, right right राइट. एक और बात इन्होंने बोली है जो हम आगे डिस्कस करने ही वाले हैं और हमने कल भी डिस्कस किया था कि अगर रेसिडेंस रेसिडेंशियल ड्वेलिंग है फॉर अ रेसिडेंशियल पर्पस तो वो एग्जेम्प्ट है, हमें पता है, तो यहाँ पे आप नहीं पढ़ोगे ना तो सर चलेगा।
हम्म हम्म करेक्ट। हाँ, एग्जैक्ट। हाँ,
ओके सर, तो टेनेंसी, हाँ जी, कल भी देख लिया था, आज भी थोड़ा हल्का देख लिया, एग्जेम्पशन में डिटेल में देखेंगे।
करेक्ट। ये हम एग्जेम्पशन में देखने भी वाले हैं, हालांकि हमको आइडिया है। करेक्ट। पर एग्जेम्पशन में तब हम आपको वापस से फाइनल बता ही देंगे ये चीज़।
हाँ, तो एक्स्ट्रा पॉइंट है ना सर, वो काटते रहो, ये पूरा काट दो।
हम्म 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 करेक्ट
तो सर ये काटोगे ना तो बुक का वेट कम होगा, दूसरी बार रिवाइज करने की इच्छा होगी, अदरवाइज नहीं होगा सर।
करेक्ट।
तो सर ये अपन ने एक पढ़ लिया।
हम्म
दूसरा पोर्शन है जॉइंट वेंचर।
हम्म
जॉइंट वेंचर आपके लिए होमवर्क है, क्योंकि और आपका मैं आपको इंटरप्रिटेशन सिर्फ समझा देता हूँ।
हम्म
जॉइंट वेंचर मतलब क्या है कि मिस्टर एक्स
हम्म हम्म हम्म
Y and Z तीन फ्रेंड है और कुछ बिजनेस साथ में करना चाह रहे हैं। ओके, तो सौ रुपये सौ रुपये सर इन लोगों ने सौ रुपये वाला एग्जाम्पल लिया है, सौ रुपये में कुछ काम नहीं होता, पार्टी भी नहीं होती सर, तो सौ रुपये ही लेते, याद रहेगा ऐसे।
हाँ हाँ
और सौ रुपये एक्स वाई जेड सौ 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 रुपये इकट्ठा कर रहे हैं, तीन सौ रुपये।
करेक्ट। हम्म
और इन लोगों का एग्जाम्पल है सर कि मशीन्स लगा रहे हैं।
<laughs> सौ रुपए में कौन सी मशीन आती है सर?
<laughs> अरे अब पार्टी भी नहीं हो रही है सर। <laughs> तो सर एक्स वाई जेड और इन लोगों ने चार बोला है ना, तो और
<laughs> इनको बोलो सर हमारे भी सौ सौ रुपए ले लो। <laughs> हमें हमें भी ले लो मशीन में।
डब्ल्यू ले लेता है। हाँ, और ये चार मिलके चार सौ रुपये इकट्ठा करके एक मशीन लगा रहे हैं, कुछ काम साथ में करने वाले हैं।
हाँ करेक्ट।
ओके, तो इसके ऊपर क्या gst लगेगा क्या सर?
हम्म
लगेगा? नो, because ये एक कैपिटल कंट्रीब्यूशन है, कैपिटल कंट्रीब्यूशन का नेचर है, इसके लिए इसके ऊपर gst नहीं लगेगा।
करेक्ट। हाँ करेक्ट. Hmm करेक्ट.
इसे कैश कॉल्स बोला जाता है, कैश कॉल्स बोला जाता है।
Hmm good word to know.
हाँ, ये अच्छा टर्म है, कैश कॉल्स।
Hmm
सर अपन होमवर्क होमवर्क बोल रहे थे, बट अपन ने डिस्कस तो पूरा ही कर लिया।
कर ही लिया।
<laughs> तो पढ़ना हो तो पढ़ भी लेते हैं या होमवर्क देना।
करेक्ट।
J V being unincorporated temporary association constituted for a limited purpose of carrying out a specified project within a time frame.
hmm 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 Hmm
A comprehensive examination of the various J V agreement.
Hmm
There could be a number of inter se agreement between the member. ये ठीक है।
Hmm
To key, uh, the key to understanding the taxation of transaction involving the taxability of services between the J V and the member or inter se between the member and the J V.
hmm hmm members correct.
Thus, whether the cash calls is merely a transaction in money.
Hmm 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 hmm
ये नया अच्छा टर्म है सर। एक हम एक और टर्म हमको पता है प्योर एजेंट, और एक है ट्रांजैक्शन इन मनी, दोनों सेम ही है।
करेक्ट. Money.
प्योर एजेंट बोलो या transaction in money.
Hmm
Transaction in money मतलब सौ के सामने सौ।
करेक्ट, मतलब कोई भी तरीके का कंसिडरेशन नहीं हुआ है in changing its form, currency, denomination, तो उसको हम हाँ।
हाँ right, हाँ मतलब सेपरेट कंसिडरेशन नहीं है। मतलब कि आ, ये क्या हुआ कि आज मेरे पास टाइम नहीं है, मैं इंडिया के बाहर हूँ, यश भाई मे, मेरे सेम सिटी में रहते हैं और आ, मेरा लाइट बिल भरना बाकी है दो लाख रुपए।
हम्म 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 हम्म
मैं मैंने उनको कॉल किया कि यश भाई अगर आपके पास कैश हो तो एक बार भर दोगे, क्योंकि मुझे पेनल्टी पे करना पड़ेगा, मैं दो दिन बाद आपको वापस दे दूंगा।
है एक बार तो आप एक बार दे दो। हाँ करेक्ट। हम्म हम्म
तो एक लाख के दो लाख के सामने मैं दो लाख ही वापस देने वाला हूँ।
दो लाख ही मिला। हम्म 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 मनी।
एज अ फ्रेंड उन लोगों ने मेरा एक बार पेमेंट कर दिया। तो ये क्या है सर, ट्रांजैक्शन इन मनी है, उन्होंने कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लिया।
हम्म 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 लगेगा।
अगर बिजनेस हम हमारी फ्रेंडशिप नहीं है तो बोल सकते थे कि मैं आपका पेमेंट कर दूंगा, दस हज़ार रुपये ज़्यादा लगेगा, तो वो अलग चीज़ है, हम उसकी बात नहीं करें। उधर दस हज़ार रुपये gst लगता, बट ये ट्रांजैक्शन इन मनी है, एक जो जेवी जैसा हो गया छोटा सा, तो ये प्योर एजेंट सर्विस है कि एक लाख के सामने एक लाख ही देना है, ऐसा मतलब कुछ नया चीज़ नहीं है, तो उसके ऊपर gst नहीं लगेगा।
करेक्ट। एक लाख है। हम्म करेक्ट। नहीं लगेगा।
ओके, तो cash calls are raised by operating member of the J V on other members in proportion to their participating interest in the joint venture to meet the expenditure on the operation.
hmm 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 हम्म
Light bill pay करना है या तो मशीन सब लगा रहे, उनका एग्जाम्पल है वो।
हम्म
तो to be carried out as per approved work program and budget. बहुत फैंसी फैंसी टर्म यूज़ किया है बट कुछ भी रिक्वायर्ड नहीं है।
हम्म करेक्ट।
तो एग्जाम्पल देख ले, there are four member including the operating member and each one contribute सौ रुपये as a part of their share.
hmm ये तो वही वाली बात है। हाँ।
A total amount is four hundred. The operating member purchases the machine <laughs> for a चार सौ रुपये for a J V to be used in the oil production.
hmm hmm <laughs> correct.
तो ये पढ़ना है। In above case the cash call will not be subject to G S T since the operating members is not carrying out the activity for another consideration.
Hmm subject to G S T consideration.
अपन ने जो बात की वही है, कोई एक्स्ट्रा कंसिडरेशन नहीं है।
Hmm correct.
Here the money paid for purchase of machine is merely in the nature of capital contribution.
Hmm capital contribution. Hmm
तो सर जेवी पढ़ेंगे तो अपने को एक कैश कॉल देखना है और एक ये देखना है, बाकी कुछ नहीं है।
hmm cash call is a very good term to even remember in real life.
हाँ राइट
मतलब आप बहुत बार इसको कैश कॉल करके बोलोगे तो एक आपका इंप्रेशन ही अलग होएगा कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशंस के लिए।
राइट हाँ हाँ जी हाँ जी।
हाँ,
तो एक ये पढ़ना है, हाईलाइट कर देते, और एक ये पढ़ना है।
करेक्ट करेक्ट
बाकी सब इन लोगों ने सिर्फ बुक को अच्छा लग, लगाने के लिए लिख दिया है।
करेक्ट।
ओके, तो जेवी का पता चल गया, जेवी में gst नहीं लगता, जेवी में gst नहीं लगता, खुश हो जाओ, जेवी में gst नहीं लगता।
हाँ, correct. No G S T because it is a cash call, कोई सेपरेट कंसिडरेशन नहीं है।
एक और है priority sector lending certificate.
hmm
Priority sector lending certificate sir क्या है?
करेक्ट।
तो सर हमने, अगर आपने पढ़ा हो तो एक होता है कि एक ग्रीन एनर्जी करके कंसेप्ट होता है, दूसरा एक कार्बन क्रेडिट होता है।
हाँ जी, करेक्ट।
सर अब को पता नहीं है तो भी हमें पता चल जाएगा, कार्बन क्रेडिट है, ग्रीन एनर्जी है, वो सब क्या है।
हम्म हम्म
कुछ ऐसे बिजनेसेस रहते हैं जहाँ पे पॉल्यूशंस होता है, तो उन लोगों को बोला है कि आपको इतना मेजर के ऊपर पॉल्यूशन नहीं करना है, अगर करोगे तो आपको पैनल लगेगा।
हम्म करेक्ट। नहीं करना है। करेक्ट।
सामने सेम इंडस्ट्री में मान लो मेरा एक बिजनेस है, उसमें पॉल्यूशन, उसका रिक्वायरमेंट है कि बीस, मेरा बीस तक हो रहा है पॉल्यूशन, ओके।
हम्म हाँ।
यश भाई का भी बिजनेस है, उनका पंद्रह तक हो रहा है, तो ये पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड देगा कि आप मेरा बीस है आपका पंद्रह है, ओके।
हम्म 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 एक लिमिट देता है। हम्म
तो आप प्लस में हो कि आप अच्छा बिजनेस कर रहे हो, मेरा थोड़ा पॉल्यूटिंग वाला है, तो आपका ये पाँच का जो क्रेडिट है ना वो आप मुझे सेल कर पाओगे और मैं भी मेरा पंद्रह तक ले जा पाऊंगा।
हम्म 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 सेल कर सकते हो। हम्म करेक्ट।
तो इसके ऊपर क्या gst लगेगा क्या, इसकी बात हो रही है।
हम्म हम्म
तो सेम वे बैंक्स में प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट रहता है।
ओके।
बैंक ने बोला है कि एक सेक्टर है प्रायोरिटी सेक्टर, उसको भी आपको लेंडिंग करना पड़ेगा।
हम्म हम्म
बैंक्स में ऐसा होता है कि सर एजुकेशन लोन के लिए आपको इतना फंड देना ही पड़ेगा, आपको बिजनेस में सिर्फ हर बार सी सी ओ डी बिजनेस वालों को प्रमोट मत करो, आपको होम लोन इतना देना ही पड़ेगा।
हम्म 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 भी प्रमोट करिए। हम्म
खेती के लिए फार्मर्स को लोन, फार्मर से अपने, तो उनको भी लोन देना ही पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसे प्रायोरिटी सेक्टर डिसाइड किया, वहाँ पे आपको देना पड़ेगा।
करेक्ट। हम्म
तो कोई बैंक है, वो बोल रहे हैं हमें तो भाई पैसों से संबंध है, मैं फार्मर को दूंगा, पैसा नहीं देगा, मैं क्या करूंगा।
हम्म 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 हम्म
तो सर एक प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट होता है कि किसी बैंक ने अगर ज़्यादा फंडिंग किया है,
हम्म तो मैं उससे वो सर्टिफिकेट खरीद लूँ और मैं पैसा फार्मर को ना दूँ।
हाँ एग्जैक्टली, तो ऐसा चीज़ हो रहा है कि यश भाई रूल्स अच्छे से फॉलो करता है, मैं धंधा ही देख रहा हूँ।
बहुत बढ़िया। हम्म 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 <laughs>
<laughs> तो इन्होंने एज अ बैंक बहुत ज़्यादा अच्छे से फुलफिल किया और बोल जो गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब किया था ना उससे ऊपर चले गए।
हाँ। हम्म करेक्ट। उससे भी ज्यादा करेंगे, हाँ।
तो उनके उन्होंने एक एज क्रिएट किया, तो उसका उनको बेनिफिट मिलना चाहिए।
करेक्ट।
तो उनका जो ज़्यादा वाला पोर्शन था ना वो मुझे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और मेरा जो गैप था ना कम वाला वो मैं फिलअप कर सकता हूँ।
हम्म हम्म मैं सेल कर सकता हूँ, हाँ। हम्म करेक्ट।
तो मुझे कॉस्ट बेयर करना पड़ा क्योंकि मैं रूल फॉलो नहीं कर रहा हूँ।
करेक्ट।
तो मुझे गवर्नमेंट क्या चाहती है, मुझे इंडस्ट्री एज अ होल देखना है।
हम्म हम्म
यश भाई कर रहे हैं, मैं नहीं कर रहा, इनको एक अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट दे दूंगा, मुझे थोड़ा रेप्रीमांड कर देंगे, but industry as a whole सबको बेनिफिट मिल रहा है कि नहीं वो देखना है।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
तो बैलेंसिंग के लिए ये एक नया टूल आता है कि सर जो बंदा अच्छा काम कर रहा है ना उसको बेनिफिट मिले।
हम्म हम्म मिले।
सेम वे कार्बन क्रेडिट को भी सेल कर सकते हैं, आपको पता होगा ग्रीन एनर्जी रिलेटेड भी कुछ ऐसे ट्रांसफरेबल टूल बनाए उसे भी सेल कर सकते हैं।
हम्म करेक्ट। हाँ। करेक्ट, कर सकते हैं।
तो अभी अपन इसे पढ़ते हैं, R B I F A Q on priority sector lending certificate.
हम्म hmm
अभी अपन यूज करेंगे certificate.
Hmm
Have constitute that the certificate are in the nature of goods.
Goods.
R B I ने बोल दिया गुड्स है तो है, अभी ऊपर अपने को नहीं जाने का, आर बी आई ने बोल दिया है।
हम्म
Certificates are not a security, मान लिया क्योंकि आर B I का मानना पड़ेगा।
correct correct correct.
Certificate are akin to freely tradable duty scripts.
Hmm hmm
जैसे मैंने बोला ना एक स्क्रिप्ट है, जैसे शेयर बेचता हूँ वैसे बेच पाऊंगा।
hmm hmm
यश भाई ने मुझे in the nature of share बोला कि सर इसका इतना लगेगा, एक नॉर्मल रेट चलेगा, उसके ऊपर मैं खरीद लूँगा।
correct. Hmm hmm
Renewable energy certificate, R E P licence, replenishment licence, अलग अलग नाम है, उन सब पे पहले भी सर वैट लगता था।
hmm hmm लगता ही था।
In G S T there is a no exemption to the trading of this certificate.
hmm P S L Cs.
Thus the certificates are taxable as a goods.
Hmm goods, क्योंकि देखो ये पहले वैट में लगता था तो आपको वहीं पर बत्ती जल जानी चाहिए थी कि ये गुड्स होएगा।
Right. The G S T payable on the certificate would be available as I T C. ठीक है, ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, I T C मिलेगा हमें पता ही है, और ये भी नहीं पढ़ने का है।
हम्म नहीं है। हाँ।
ओके, क्योंकि ये कहाँ पे ट्रेडिंग होता है ना, ये बोला कि ई कुबर करके पोर्टल है, अपने को जानने की ज़रूरत नहीं है।
करेक्ट। हम्म करेक्ट।
तो सर सर्टिफिकेट पता चला क्या है, क्योंकि ये सर्टिफिकेट पता नहीं चलता ना तो अपने को याद रहता है, अपन रट लेते हैं कि सर्टिफिकेट ऊपर gst लगेगा, सर्टिफिकेट ऊपर gst लगेगा, रटते रटते याद रह जाता।
बहुत इंटरेस्टिंगली। हम्म हाँ। करेक्ट। हम्म करेक्ट। हम्म हम्म पार्ट ऑफ the सर्कुलर की ट्रिक ही यही कि आपको ना वो वो बिजनेस समझना पड़ता है, and that is why circular समझना is थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस, क्योंकि पहले बिजनेस समझो फिर सर्कुलर जो है उसको समझो, तब जाकर आपको अच्छे से समझ में आता है।
बट ये क्या है, हमें वो भी क्या पढ़ रहे हो वो तो पता चलना चाहिए। हाँ हाँ, हाँ
तो बहुत अच्छे से सर ने समझाया कि एक पी एस एल सी होता क्या है बेसिकली, और उसके हिसाब से कि बैलेंसिंग करने के लिए फॉर एग्जांपल अगर आपकी कार्बन क्रेडिट एग्जॉस्ट हो गई है, किसी और के पास कार्बन क्रेडिट की क्रेडिट पड़ी है, वो आपको एक क्रेडिट सेल कर सकता है।
राइट,
और ये बहुत एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट है, आप सीए फाइनल पे हो तो you already know about carbon credits.
हाँ हाँ हाँ, और नहीं है तो भी इधर पता चल गया <laughs> क्योंकि हमने बोला था हम आपके लेवल तक आप आके पढ़ाएंगे, जो जिस लेवल पे है ना उसे वहीं से पता चलेगा सर मेरे साथ पढ़ा रहा है।
हाँ <laughs> नहीं है तो भी आपको पता चल गया। Correct correct correct
अपन डिस्कशन ही वैसे कर रहे हैं, कंप्लीट कवरेज कर रहे हैं, थोड़ा लंबा जाएगा बट मज़ा आएगा।
correct. सर इवन मैं आपको बताता हूँ कि I read this somewhere, जैसे Suzlon is an wind mill energy related farm.
energy, हाँ हाँ हाँ
तो बेसिकली एक विंड फार्म है, वहाँ पर वो लोग रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं।
राइट,
तो बेसिकली सर होता है ऐसा है कि कोई क्लाइंट जो होता है ना, वो एक विंड फार्म खरीदता है, एक विंड मिल खरीदता है जो around four five I think sorry around sixteen crore का आता है एक, या I am not very sure of the number but around sixteen crore का।
हाँ
तो वो जो एनर्जी प्रोड्यूस करता है वो आपको ही यूज़ करनी है।
Right,
But if you have excess, जैसे कि मेरी जो फैक्ट्री है उसमें उससे जो प्रोडक्शन आ रहा है वो ज़्यादा ही हो रहा है खर्चा, तो मैं उस चीज़ की क्रेडिट भी आगे बेच सकता हूँ।
हम्म हम्म
तो this might also come into P S L Cs.
exactly. मतलब ये एक तरीके से कंसेप्ट है कि ये भी सेल हो सकता है, वैसी चीज़।
ये कंसेप्ट है। हाँ हम्म हम्म ये चीज़ भी सेल हो सकते हैं।
हाँ हाँ कि अ- मतलब ये सब चीज़ें अभी ये सब इमर्जिंग है सर।
हाँ हम्म नहीं था।
ये दस साल पहले इतना अच्छा लाइव नहीं था, बट कोई पोल्यूशन नहीं कर रहा है तो वो बाकायदा अच्छे वैल्यू पे सेल हो रहा है आज की तारीख में।
हम्म हम्म
अकाउंट्स में फाइनल में आप पूरा चैप्टर इसके ऊपर पढ़ोगे कि इसकी अकाउंटिंग कैसे करेंगे।
हम्म कैसे होती है,
तो ये एक इमर्जिंग कंसेप्ट है, जो अच्छे लोग हैं उनको प्रमोट करने की चीज़ है, और दूसरे जो है उसे लेना पड़ेगा, ऐसा कंपल्जन डाला तो उस मेरा कॉस्ट लगेगा, आपको फायदा होगा, तो ही ऐसा ओवरऑल इंडस्ट्री निखर के बाहर आएगा।
करेक्ट। हाँ हम्म करेक्ट करेक्ट। हाँ नहीं तो आप पेनल्टी भरोगे अगर आप ये क्रेडिट नहीं खरीद रहे हो तो, ठीक है, पेनल्टी है।
राइट, मेरे लिए पेनल्टी है, आपके लिए रिवॉर्ड है।
हाँ Reward.
Okay sir, हम आगे डिस्कशन करना है।
Okay sir. <laughs> आप बोलिए सर।
एक छोटा सा कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और हमने ऊपर से लेकर नीचे section seven sub section one supply समझा, section seven sub section one है supply है तो गुड्स का है या सर्विस का है वो पढ़ा, और उसके साथ में section seven sub section two हर जगह पे हम देख ही रहे थे सर एक नेगेटिव लिस्ट है टू the government, हमारे लिए पॉजिटिव लिस्ट है।
ओके हाँ हम्म correct करेक्ट correct लिस्ट है। हम्म करेक्ट।
अब मैं आज के बाद पॉजिटिव लिस्ट टर्म यूज़ नहीं करूंगा, क्योंकि आपको याद क्या रखवाना है, क्योंकि आप लिसनिंग में इतने सर स्टूडेंट लोग इतने शार्प है कि याद रख लेते हैं।
<laughs> हाँ हाँ
तो अब अपन क्या बोलेंगे, negative list, negative negative list.
correct
तो non supplies under G S T करके एक कंसेप्ट है, ब्यूटीफुल है, एकदम छोटा सा है, वो चाहो तो अपन पढ़ ले, साथ में ले लेते हैं।
करेक्ट करेक्ट। आप बोलो सर। Yes let's go.
Okay तो सर एक बार लॉ में कैसे लिखा है वहां से स्केड्यूल पे आएंगे।
हम्म मतलब सेक्शन की जो ओरिजिनल रीडिंग है एक बार वो अपने करते हैं, section seven sub section two,
Exactly exactly. तो हम क्या देख रहे हैं, section seven G S T का पहला सेक्शन पढ़ रहा है, कोई नहीं भूला है, मुझे भी पता है।
meaning and scope of supply. Correct, हाँ,
सेक्शन सेवन पढ़ रहे थे, वो क्या बोल रहा है, meaning and scope of supply.
supply, correct
तो मीनिंग हमने पढ़ लिया section seven subsection one में, meaning का एक्सटेंशन हमने पढ़ लिया वन ए में।
correct correct, one A के अंदर।
तो सर ये स्कोप क्या है?
हम्म
स्कोप मतलब इतना आएगा और इसके बाहर जो भी है वो नहीं आएगा।
हम्म नहीं आएगा।
तो स्कोप का जो फोकस है ना वो आ रहा है सबसेक्शन टू में।
हम्म सबसेक्शन टू से। हम्म
सबसेक्शन टू क्या बोल रहा है सर? अभी अपन और लॉ पढ़ने का तरीका पढ़ रहे हैं कि notwithstanding anything contained in subsection one, one A की बात नहीं है क्योंकि वन ए एक प्रोसेस था, वन ए एक क्लैरिफिकेशन का मॉड्यूल था।
हम्म exactly one वन है तो वैसे भी, हाँ करेक्ट है। हम्म
ओके, तो ये क्या बोल रहा है कि वन क्या है, supply, वन क्या है, supply.
हम्म हम्म हम्म
तो not with standing term जब भी आए इसका मतलब ऊपर जो भी है सब भूल जाओ, ऊपर जो भी है भूल मत जाना, सेव टाइटल डिलीट मत कर दो।
हम्म भूल जाओ। हम्म <laughs>
मतलब not with standing मतलब ऊपर वाला एक बार भूल जाओ, और जो मैं बोलूँ ना,
करेक्ट, मैं प्रायोरिटी नंबर वन।
हाँ मतलब ये किसी के बेटर हाफ हो ना तो वैसी चीज़ है कि किसी ने भी बोला ना वो सब भूल जाओ।
हम्म <laughs> करेक्ट, पहले मेरी बात सुन।
तो अभी जो मैं बोल <laughs> अभी जो मैं बोलूँ ना वो सुनो।
<laughs> हाँ।
तो सबसेक्शन टू बोलता है कि notwithstanding anything contained in subsection one, okay समझ लिया, पिछले वाला बंद।
हम्म हम्म
Activities or transaction specified in schedule three, schedule three और the activities or a transaction undertaken by central government, state government or a local authority in a which they are engaged as a public authority, in a which they are engaged as a public authority as may be notified by the government, okay, shall be treated as a shall be treated neither as a supply of goods nor as a supply of service.
hmm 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 as neither as a supply of goods nor as a supply of service. मतलब ना तो supply of goods है ना supply of service है। करेक्ट,
ये सेक्शन हमें शांति की राहत देता है कि सर ये सब चीज़ें सप्लाई नहीं है, यहाँ पे हमें gst का बर्डन यहीं पे हम रुक जाएंगे।
हाँ करेक्ट, नहीं बेयर करना।
अगर यही चैप्टर लास्ट होता तो तो सर सप्लाई का सबसेक्शन टू पड़ा, gst खत्म, यहाँ पे सप्लाई बनेगा ही नहीं।
हाँ हाँ करेक्ट।
वैसे लिस्ट दिए गए हैं कि जहाँ पे सप्लाई नहीं बनेगा।
हम्म हम्म
तो sir section seven subsection one ने बोल रहा था, मतलब एकदम फॉर्म में आया कि सप्लाई मैं बोलूँगा वो सप्लाई, मैं बोलूँगा वो सप्लाई।
हम्म करेक्ट।
वन ने बोल दिया रुको, तूने बोल दिया अच्छा है, बट समझने तो, तो गुड्स क्या है सर्विस क्या है, गुड्स क्या है सर्विस क्या है, गुड्स और सर्विस दो चीज़ है ना।
हम्म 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 करेक्ट। हम्म
तो इधर क्या है sir, schedule To.
to.
Goods and service schedule two, दो चीज goods and service schedule two, याद रह गया।
Service, correct.
ओके, बाद में स्केड्यूल टू के ऊपर से एक्चुअल टू पे चला जाता है, सबसेक्शन टू के ऊपर।
Hmm hmm
सबसेक्शन टू बोल रहे हैं supply supply बहुत हो गया, मैं मेरी जनता को वोट खींचने, ये वोट खींचने वाला एग्जाम्पल है कि मैं बेनिफिट दूंगा, आप लोग तो सर गंदा काम कर रहे हो, टैक्स ले रहे हो, मैं ऐसी चीज, हाँ मैं आपको ऐसी चीज़ दे रहा हूँ कि जहाँ पे आपको gst नहीं भरना है।
hmm करेक्ट. Hmm टैक्स ले रहे हो, ये चीज से आपको टैक्स का बेनिफिट होगा। <laughs> करेक्ट।
ओके, वहाँ पे ए पॉइंट है, लिस्ट दिया है स्केड्यूल थ्री, और बी पॉइंट है ऐसे ट्रांजैक्शन जहाँ पे गवर्नमेंट पब्लिक अथॉरिटी की तरफ है, वो सारे ट्रांजैक्शन नहीं बनेंगे अगर नोटिफाई किए गए हैं।
हम्म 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 हम्म
ये अपन बाद में देखेंगे इसी के साथ में
हम्म हम्म सर इवन जैसे आपने वो पूरा समझाया था ना कि सेक्शन क्या होता है, सर्कुलर क्या होता है, शेड्यूल क्या होता है, तो अब जब वापिस से मैं कोई भी सेक्शन के अंदर शेड्यूल पढ़ता हूँ, रूल पढ़ता हूँ, तो मेरे को इतना वो हर बार हिट होता है कि ये सब सेम लेवल की चीज़ें हैं, सर्कुलर नीचे के लेवल की चीज़ें हैं।
होगा। हाँ राइट राइट,
तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हर बार जब आप पढ़ रहे हो तो आपको अंडर रूल अभी आगे आएगा, जब से टाइम ऑफ supply होगा, अलग वैल्यू ऑफ supply होगा, तो उसमें रूल्स के भी मेंशन करे जाएंगे, तब आप वो पढ़ोगे तो आपको फील होगा कि हाँ these are pari passu with the section, मतलब in align with it.
हाँ जी, right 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 okay. तो हम पढ़ने जा रहे हैं स्केड्यूल थ्री, मतलब सेक्शन सेवन सबसेक्शन टू।
Correct correct.
ऊपर लिखा है, इधर भी लिख देने का सर, जो बोलता है कि ये सारी चीज़ें supply नहीं है, ये सारी चीज़ें supply नहीं है, तो वो लिस्ट स्टार्ट करता है from the first point की हमने बोला था कि मैं ऊपर से नीचे नीचे जाएंगे ना तो ऊपर आएंगे, ऐसा बोला था।
Hmm hmm correct. First point. Hmm correct.
Okay, तो पहले ये पढ़ लेते फिर ऊपर जाएंगे।
Hmm
Service is by employee to employer
hmm
in the course of और in the relation to employment.
hmm employment,
Sir employment term is important.
correct.
एक एम्प्लॉयर है, एक एम्प्लॉई है, वो मान लो मैं बारह लाख के पैकेज पे रिलायंस में काम कर रहा हूँ, तो मैं सर्विस दे रहा हूँ, तो सर gst लगेगा।
Hmm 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 exactly.
सबसे पहला मुझे ये डर लग गया, कोई नहीं भर रहा है पता है, बट लगेगा कि नहीं लगेगा।
Hmm
तो सर स्केड्यूल थ्री बोलता है नहीं लगेगा, क्योंकि ये एक एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है।
hmm employment के अंदर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का जो रिलेशन है उसको अलग रखा गया है gst के supply के अंदर से।
हाँ, gst के दायरे से बाहर रखा गया है।
हम्म हम्म
तो एक फंडामेंटल चीज़ है ये, मतलब क्रिस्टल क्लियर है कि एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन है, एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन है, और वो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट का हो रहा है तो वो gst में नहीं होगा, क्योंकि वो पहला पहला पॉइंट है हमारा कि gst कौन नहीं बनेगा, gst कौन, supply कौन नहीं बनेगा।
हम्म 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 नहीं बनेगा।
ओके, तो हमने बोला था कि हम ऊपर जाएंगे, बट ऊपर नहीं जाना क्योंकि इधर ही लिखा हुआ है लिखा हुआ है अमाउंट रिसीव्ड।
हम्म हम्म सीव्ड।
ये सारे एग्जाम्पल हमें पढ़ना है।
हाँ।
मैं बीच में बोल रहा था ये छोड़ दोगे तो चलेगा, ये छोड़ दोगे तो चलेगा, इसमें सारे पढ़ना, काटने होंगे मैं इधर ही काट दूंगा।
हम्म ये वाले सारे पढ़ने हैं। Okay.
Amounts received by employee from employer on
hmm hmm premature termination.
premature termination of contract of employment are treatable as amount paid in relation to services provided by employee to the employer in the course of employment.
Hmm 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 employment.
मतलब कि <coughs> ऐसा कोई अमाउंट है जो अपन ने रिसीव किया है on a premature termination, on a premature termination, तो वो भी in the course of employment है ना, वैसा ही ट्रीट किया जाएगा।
हम्म hmm hmm हम्म हम्म हम्म
In the course of employment है वही ट्रीट किया जाएगा और उसके ऊपर gst नहीं लगेगा।
जाएगा, करेक्ट,
स्केड्यूल थ्री का पहला पॉइंट ये बोलता है।
ये बोलना चाहता हूँ।
ओके, बाद में दूसरा पॉइंट आता है, services provided by casual worker to employer who gives the daily wages to the worker, services provided by worker in the course of employment, तो यहाँ पे भी gst नहीं लगेगा।
हम्म hmm hmm हम्म नहीं लगेगा, क्योंकि कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के अंदर अगर कोई भी सर्विस आपने प्रोवाइड करी है उस पर gst नहीं लगेगा।
हाँ, ओके। बाद में एक और आता है, casual worker employed by a construction contractor for execution of building contract for him are services in the course of employment.
hmm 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 Employment,
मतलब ऐसा है कि एक कॉन्ट्रैक्टर है, उसने दो सौ लेबर लगा दिए, ओके, तो वो जो दो सौ लेबर किसी साइट पे लगा दिए, तो वो सारे कॉन्ट्रैक्टर और दो सौ वर्कर के बीच में जो रिश्ता है वो कौन सा है?
करेक्ट करेक्ट, हम्म हम्म करेक्ट, कैजुअल एम्प्लॉयमेंट, हाँ,
एम्प्लॉयमेंट वाला है, कैजुअल एम्प्लॉयमेंट वाला। Similarly the casual worker employed by security services for a provision of security services to the client are also services in the course of employment.
hmm hmm employment,
तो वो सारी चीज़ें एम्प्लॉयमेंट वाली है।
हम्म हम्म
ओके, तो अपन ने देखा प्रीमेच्योर टर्मिनेशन, बाद में देखा casual worker, casual worker में कॉन्ट्रैक्टर वाला देखा और सिक्योरिटी सर्विसेज वाला देखा।
हम्म हम्म correct, हम्म सिक्योरिटी वाला भी देखा,
Only services that are provided by the employee to the employer in the course of employment are outside the realm of supply.
are outside the realm of supply,
However, however, ये बात जो थी वो services provided outside the ambit of employment for a consideration would qualify as a supply.
hmm hmm would qualify as supply.
ऐसी कोई चीज़ है कि जो एम्प्लॉयमेंट के दौरान नहीं दी जाती है, मतलब मैं जॉब कर रहा हूँ but employ, हाँ मैं अकाउंट्स डिपार्टमेंट में था बट मेरा gst भी अच्छा है और कोई केस आ गया उनके पास, मैंने बोला कि इसमें मैं कंसल्ट कर सकता हूँ पर बट ये फीस लगेगा, तो वो क्या हो गया, वो हो गया ये वाला प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल बेसिस एक कॉन्ट्रैक्ट किया मैंने, और उसका मैं अगर अमाउंट बढ़ रहा है gst के अंदर आ जाता हूँ तो उसके ऊपर gst लगेगा, supply बनेगा।
Hmm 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 this is an additional, ये मेरा जॉब रोल में नहीं था। हाँ, हम्म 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 वो outside the scope of employment हो गया। हम्म एग्जैक्टली, हम्म हम्म लगेगा, वो supply भी बनेगा। हाँ,
Services provided by on a contract basis by a person to another on a principal to principal basis are not services provided in the course of employment.
hmm hmm principal basis employment,
यहाँ पे gst आएगा।
correct, हम्म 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 exactly, हम्म हम्म हम्म
मतलब कि जो एग्जाम्पल था कि मेरा गुड्स है मैं आपको दे रहा हूँ, तो एक कॉन्ट्रैक्ट तो बना, बट ये प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल है। dying कैसे करना मैं आपको ब्रीफ दे सकता हूँ, मुझे ऐसा कलर चाहिए, बट आपके ऊपर पूरा कंट्रोल मेरा नहीं है।
नहीं है, हम्म
आपके मशीन से, आपके वर्कर से, आप अपने आप से काम करोगे, तो ये क्या हो गया सर, प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल हो गया।
हम्म हम्म एग्जैक्टली,
बट मैं इन हाउस में किसी को रखूँ और बोलूँ ये मशीन लगा दिया ऐसे कलर करना है, तो मेरा फुल कंट्रोल उसके ऊपर है।
हम्म हम्म फुल कंट्रोल है ऑन that employ की, इसी तरीके से इसी प्रोसेस को तू करेगा।
हाँ, तो फुल कंट्रोल आ गया तो वो एम्प्लॉयमेंट में है, बट मैं किसी को आउटसोर्स करता हूँ और वो प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल है, तो वो जॉब है ही नहीं, क्योंकि कंट्रोल नहीं है मेरे पास, वो उनके हिसाब से करेंगे।
हम्म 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 करेक्ट करेक्ट करेक्ट। हम्म
ओके, तो वहाँ पे gst लगेगा। और सीधी चीज़ है, ये जो ऊपर वाली चीज़ है ना, उसमें सेक्शन वन नाइन्टी टू में टी डी एस कटेगा, सैलरी सैलरी यहाँ पे क्या कटेगा, वन नाइन्टी फोर सी में कटेगा, वन नाइन्टी फोर सी में लगेगा।
हम्म हम्म सैलरी, करेक्ट, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के हम्म
One ninety four C itself says that कि एक बिजनेस है, और वन नाइन्टी टू बोलते हैं सैलरी है, तो ऐसे भी पता चल जाएगा कि ये gst में आएगा या नहीं आएगा।
हम्म करेक्ट, जाता है या नहीं आएगा।
Any amount pay by employer to employee for not joining the competing business is a paid for providing the service of forbearance to act.
hmm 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 हम्म हम्म करेक्ट।
अपन ने ये बात ऊपर भी डिस्कस की थी कि एक एम्प्लॉई है वो छोड़ के जा रहा है और वो सेम बिजनेस ना करे।
हम्म हम्म एग्जैक्टली, नॉन कम्पीट वाले के अंदर।
वो ऊपर वाले एग्जाम्पल में ही देखे कि हाँ मैं छोड़ के जा रहा हूँ और मैं उसको ही कंपटीशन दे दूँ, तो ऐसा क्लॉज है और उसका कोई पेमेंट मुझे दे रहे हैं तो वो सर्विस के दौरान नहीं है।
हाँ। हम्म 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 हम्म
It can not be considered as a providing a service in the course of employment.
correct, can not be treated employment.
तो यहाँ पे gst लगेगा, supply बनेगा, gst लगेगा बोल रहा हूँ मतलब supply बनेगा।
लगेगा। हम्म supply बनेगा।
तो सर सबसे पहला पॉइंट हमने देखा एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन है, एम्प्लॉयमेंट है तो gst supply ही नहीं है, gst छोड़ दो, supply ही नहीं है स्केड्यूल थ्री के तहत।
हम्म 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 करेक्ट, नहीं है।
उसमें कैजुअल वर्कर देखा, कॉन्ट्रैक्ट वाले देखे, बाद में हमने प्री मैच्योर टर्मिनेशन देखा, वो सब चीज़ें सब सर इसके अंदर आ जाएगी।
हम्म हम्म करेक्ट, प्रिंसिपल, हाँ हाँ,
बट एक अच्छा यूनिक चीज़ था अपना, प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल है तो वो supply बनेगा लगेगा।
टू प्रिंसिपल बेसिस, हाँ, उस पर gst लगेगा।
और दूसरा ये नॉन कॉम्पीट वाला एग्जाम्पल है वो अपन ने देखा।
हाँ, क्योंकि वो in the furtherance of employment नहीं है, मतलब एम्प्लॉयमेंट के चलते मैं ये काम नहीं कर रहा हूँ वो नहीं है, एम्प्लॉयमेंट खत्म हो गया है उसके बाद मैं ये काम नहीं करूँ उसके ऊपर है।
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली राइट। दूसरा पॉइंट सर्विसेज बाय, मतलब हम ऐसा दूसरा नेचर देख रहे हैं कि जहाँ पे supply नहीं बनेगा, supply नहीं बनेगा।
हम्म नहीं बनेगा अंडर शेड्यूल थ्री।
हाँ, services by a court और a tribunal established under any law for the time being in force.
Hmm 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 Hmm
Court and tribunal जो है, कोर्ट मतलब क्या sir, district high court and supreme court, अपने को पता ही था, लिख दिया इन लोगों ने।
correct, supreme court. हाँ,
वो हमें सर्विस दे रहे हैं, तो मैं कैसा सर्विस दे रहा हूँ?
जजमेंट पास करने की सर्विस।
एग्जैक्टली, जज ऐसे ही नहीं है <laughs> तो जजमेंट पास करने की फीस है सर।
हाँ हाँ, करेक्ट।
अप, अपन जब कोर्ट में अपन अपील करते हैं ना, तो हमें एक चालान पे करना होता है, फीस नॉमिनल पे करनी होती है to run the start the proceedings, तो उसके ऊपर gst लगेगा कि नहीं उसकी बात है।
हम्म हम्म hmm correct.
तो जो भी कोर्ट एंड ट्राइब्यूनल सर्विस दे रहे हैं एज अ सच वो सर्विस और supply बन रहा था, बट इन लोगों ने बोल दिया कि इसके ऊपर supply नहीं है, अगर notwithstanding section seven sub section one, तो कोर्ट एंड ट्राइब्यूनल के अंदर वो gst के दायरे में नहीं आएगा।
हम्म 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 correct, one नहीं आएगा।
तो सर ये लोग बोल रहे थे कोर्ट नहीं है, ट्राइब्यूनल नहीं है, तो डिस्ट्रिक्ट हाई और सुप्रीम वाले तो खुश हो गए।
हम्म हम्म
बट एक और था जो दूसरों की याचिकाओं को देख रहा था, कौन है सर? कंज्यूमर Dispute redressal commission.
Disposal commission, correct. हाँ।
वो लोग कंज्यूमर की पिटिशन देख रहे थे कि आपको कुछ दुख हुआ तो मैं हूँ, आपको कुछ दुख हुआ तो इनको ही दुख हो गया कि सर कोर्ट में तो मैं नहीं आता, ट्राइब्यूनल में नहीं आता, कहाँ पे मैं फॉल कर रहा हूँ।
हम्म। करेक्ट। हाँ हाँ। <laughs> हाँ। करेक्ट।
तो इन लोगों ने एक अच्छे से समझा दिया, ये आप सिर्फ रीड कर सकते हो कि इसका नेचर इनके जैसा ही है कोर्ट ट्राइब्यूनल जैसा।
हाँ हाँ। करेक्ट।
तो consequently the fees paid by litigants while registering the complaint to the ये रिड्रेसल कमीशन are not liable to G S T, क्योंकि इन लोगों ने ऐसे ये रीड करोगे इसमें है कि इनका नेचर कोर्ट एंड ट्राइब्यूनल जैसा ही है,
हाँ। complain. हाँ। To G S T. हाँ एग्जैक्टली, because यहाँ पर भी हम जस्टिस ही सीक कर रहे होते हैं, जो ही हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में सीक कर रहे होते हैं।
राइट हाँ, मतलब ये रहा, however they are clothed with the character of tribunal.
Tribunal.
वो ट्राइब्यूनल की डेफिनेशन में कवर अप नहीं होता, बट उनका nature, हाँ हाँ वही तो नेचर ट्राइब्यूनल जैसा ही है, तो उनके ऊपर भी gst नहीं लगेगा।
Substance over form. <laughs> Correct.
और ये कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल का डिस्प्यूट जो था ना, यहाँ पे स्केड्यूल थ्री ने रिड्रेस कर दिया कि आपको भी माफ़ किया।
हम्म। कर दिया। करेक्ट।
बाद में आता है, सिर्फ रीड करना है, बहुत फोकस वाला नहीं है क्योंकि लिस्ट दिया हुआ है।
हम्म हम्म।
ओके, तो functions performed by the member of parliament, इसे कैसे याद रखना है कि एक एक मेंबर को याद करते जाना, आपका जो चाहिए हो ना वैसे।
Correct. हाँ हाँ।
Member of state legislature, panchayat, municipalities and local authority, मतलब सब आ गए।
Panchayat, state legislature. Hmm hmm हम्म।
वो लोग जो सर्विस दे रहे हैं उसके सामने उनको कुछ ना कुछ पैसा मिलता है।
करेक्ट।
और सर ये लोग ऐसा कभी भी नहीं बोलेंगे कि हम जॉब कर रहे हैं, क्योंकि इधर तो सर पैसों से भी ज़्यादा ईगो है, जॉब नहीं कर रहा है तो क्या कर रहे हो सर, तो, तो gst लग जाएगा।
कि हाँ हाँ। करेक्ट करेक्ट। हम्म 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 हम्म।
तो बोल दिया भाई स्केड्यूल थ्री में डाल दो ना, हमको gst नहीं भरना और जॉब भी नहीं कर रहा है।
करेक्ट करेक्ट।
तो मैं एम पी है, स्टेट लेजिस्लेचर के लोग हैं, पंचायत है, लोकल अथॉरिटी है, म्यूनसिपैलिटी है, तो उनके एक्ट के ऊपर, फंक्शंस के ऊपर gst नहीं लगेगा।
हम्म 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 हम्म। नहीं लगेगा।
Same way duties performed by a person who holds any post in pursuance of the provision of constitution.
hmm हम्म
ऐसे लोग की जिसकी पोजीशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है, वैसे लोगों के ऊपर भी gst नहीं लगेगा।
हम्म हम्म
मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में जिसको लिखा है उनके ऊपर gst लेने का हिम्मत gst एक्ट भी नहीं रखता है।
हम्म हम्म। करेक्ट।
तो उसमें अपने को लिस्ट आपको देखना हो तो आप रीड कर सकते हो।
हम्म हम्म
प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, वाइस प्रेसिडेंट है, अपने प्राइम मिनिस्टर जी है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, स्पीकर ऑफ लोकसभा है, इलेक्शन कमिश्नर है, सी ए जी है, और कोई भी पब्लिक सर्विस कमीशन है, उन सबको इन लोगों ने बेनिफिट दिया कि आपकी पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशन में ली है, इतनी इज्जत वाली पोजीशन है ये सब, तो उसके ऊपर gst लेने की हिम्मत हम नहीं करेंगे।
हम्म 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 हम्म। नहीं ले सकते।
सेम वे कोई duties performed by any person as a chairperson or a member or a director of the body established by central government, state government, local authority, who is not a employee.
hmm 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 local authority. Hmm हम्म ऊपर ही कवर हो जाता।
Employee होता तो ऊपर ही कवर्ड अप हो जाता, बट जो एम्प्लॉय नहीं है तो उन लोगों को भी बेनिफिट दे दिया कि भाई चेयरपर्सन, डायरेक्टर और मेंबर हो और आप सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी के कोई भी बॉडी के अंदर हो तो gst नहीं लगेगा।
हम्म करेक्ट करेक्ट। हम्म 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 नहीं लगेगा।
तो सर एकदम इजी वाला पॉइंट है, ये सब पॉलिटिक्स वाले लोग हैं, इनके साथ gst नहीं लगेगा।
करेक्ट। उन सब के लिए gst नहीं है।
सर पॉलिटिक्स आया, बाद में अभी आता है एक अच्छा सा पॉइंट कि एक जगह ऐसी है कि gst वाला भी बोलता है इधर पैसा नहीं लेना सर, किसी के दुख में पैसा नहीं लेना।
<laughs> Correct.
Services of funeral, burial, crematorium, mortuary including transportation of deceased, ये अलग से याद रखना है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ डिसीज्ड भी आ जाएगा।
Podium of the deceased. हाँ। हम्म
ये ये सारी एक्टिविटीज़ क्या है सर, किसी के दुख में साथ देने की चीज़ है, वहाँ पे क्यों पैसा लेना।
करेक्ट करेक्ट।
तो सर फोर्थ पॉइंट में ऐसी कोई अंतिम क्रिया वाली चीज़ें हैं और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ डिसीज्ड भी है, तो वहाँ से लेके लास्ट फ्यूनरल तक कुछ भी है तो gst नहीं लगेगा।
हम्म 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 नहीं लगेगा।
यहाँ पे अपनी गवर्नमेंट बहुत अच्छी है कि इन चीज़ को इन लो, इन लोगों ने सामने से छोड़ दिया है।
हम्म हम्म करेक्ट.
बाद में आता है अपना वापस हर बार जो आता है sale of land.
Sale of land and subject to paragraph five B.
Sir sale of land तो ऊपर भी नहीं था, क्योंकि सेल ऑफ लैंड तो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, वो तो page one goods से ही बाहर है।
Hmm correct. Exactly. Page one पे ही हमने देख लिया था। हाँ।
बट बात चल रही थी बिल्डिंग की कि जो इमूवेबल प्रॉपर्टी का कैरेक्टरिस्टिक लेता है कब, ये अपन ने ग्राफ बनाया था।
करेक्ट. Hmm after the completion certificate.
अभी अपन इधर क्या लिखेंगे, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट, इधर लिखेंगे स्केड्यूल थ्री।
Hmm करेक्ट करेक्ट.
तो ये जो है इसके पहले वाला आ रहा था वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में स्केड्यूल टू में gst बनेगा, उसके बाद वाला कंप्लीशन सर्टिफिकेट, इधर क्या लिखा है, subject to para five B, para five B of a schedule three.
Hmm hmm two. Hmm G S T बनेगा। Correct.
Sir para five B एक याद रखना है, और पैरा के नाम याद नहीं रखना है, फाइव बी याद रखना तो अच्छा रहेगा।
हम्म फाइव भी याद रखना जरूरी। हम्म
स्केड्यूल थ्री बोलोगे तो भी चलेगा, बट पैरा फाइव बी लग बोलोगे ना तो अच्छी फील आएगी।
करेक्ट।
तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कुछ बन रहा है तो वो स्केड्यूल टू में कवर्ड अप है, supply of services, supply of service बनेगा, और बाकी स्केड्यूल थ्री में इधर इमूवेबल प्रॉपर्टी का का नेचर आ जाएगा एंड वो gst से बाहर चला जाएगा।
हम्म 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 correct. Property. करेक्ट. हटेगा।
तो point number five in depth हमने चार पांच जगह से देखा है।
Correct.
From the day one आपने जो डाउट पूछा था कि रेंटिंग से स्टार्ट कर दिया था और हर लेक्चर में आया है।
डे वन से हम देख रहे हैं। करेक्ट करेक्ट।
ओके, तो इसके ऊपर कट ऑफ है, कट ऑफ स्केड्यूल टू और स्केड्यूल थ्री का, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट और इमूवेबल प्रॉपर्टी के नेचर का।
हम्म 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 प्रॉपर्टी का। हम्म
तो कंप्लीशन सर्टिफिकेट से पहले gst लगेगा, कंप्लीशन के बाद में gst नहीं लगेगा।
हम्म नहीं लगेगा।
सर अकेला कंप्लीशन नहीं था, और फर्स्ट सुपर
एक और था सर, फुल पेमेंट भी एक बात थी।
हाँ, कि पेमेंट, हाँ, वो कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बाद होना चाहिए बेसिकली।
एंटायर कंसिडरेशन की बात थी, पूरा पैसा एंड हाँ
आप, हाँ, बेसिकली जब आप पूरा पैसा दे रहे हो कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बाद, तो एक तरीके से हुआ कि आप एक घर खरीदने ही जा रहे हो, आप उससे सर्विस नहीं खरीद रहे हो कि देख मैं तेरे को पैसा देता हूँ इंस्टॉलमेंट बेसिस पे, तू घर बना के देना, बन गया है, हाँ,
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ हाँ, वैसा घर की जो ऑलरेडी बन चुका है बन चुका है उसका C C completion certificate authority दे दे दिया है कि सर ये रहने ये रहने के लायक है, तो उसके बाद gst नहीं लगेगा।
उसके बाद मैं पैसा दे रहा हूँ, हाँ हाँ,
और सर क्या है, हंड्रेड परसेंट यश भाई ने इतना सुपर बोला कि एंटायर कंसिडरेशन, इधर एक रुपया भी दिया ना तो सर प्रॉब्लम हो जाएगा।
करेक्ट, हाँ, हम्म हम्म, तो प्रॉब्लम है। <laughs> वो एक रुपए पे आपको gst भरना पड़ेगा।
हाँ, और छठा पॉइंट एक्शनेबल क्लेम कहाँ पे पढ़ा था सर?
हम्म, अपन ने गुड्स की डेफिनेशन के अंदर देखा था।
गुड्स की डेफिनेशन में एक्शनेबल क्लेम पढ़ा था।
हम्म,
और स्केड्यूल,
और तब अपन ने देखा था कि एक्शनेबल क्लेम्स को इंक्लूड करा गया था गुड्स की डेफिनेशन में, लॉटरी, गैम्बलिंग, बेटिंग।
हाँ, क्योंकि तब मैंने एग्जाम्पल दिया था थोड़े खराब वाले काम कि लॉटरी बैटिंग गैम्बलिंग पे gst लगेगा, तो एक्शनेबल क्लेम छोटा शब्द नहीं है, बहुत सारी चीज़ें कवर्ड अप हो जाती है।
हाँ, करेक्ट करेक्ट,
तो इन लोगों ने बोला हमें सारे एक्शनेबल क्लेम को कवर अप नहीं करना है, सिर्फ एल बी जी को कवर करना है, lottery betting and gambling.
हम्म हम्म हम्म। Sir एक और कोई ऐसा एग्जांपल दीजिए ना एक्शनेबल क्लेम का जो जेन्युइन हो, जिस पे gst नहीं लगना चाहिए।
सारे सारे इन लोगों ने लिस्ट दे दी है कि अप, अपने को किसी को भी देखना हो कि some other examples of actionable claim, तो right to recover the insurance money है, claim for arrear of rent है, claim for future rent है, अनसिक्योर्ड लोन है, unsecured debenture, bill of exchange, promissory note, bank guarantee.
<laughs> हाँ, are, okay, correct करेक्ट, हाँ हाँ,
Sir एक के बजाय इन लोगों ने तो पूरा लिस्ट दे दिया।
मतलब ऐसा बहुत ही दे दिया, ऐसा कोई भी जगह जहां से आप एक बेरर इंस्ट्रूमेंट को यूज करके आप पैसा रिकवर कर सकते हो।
हाँ एग्जैक्टली,
बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जहां से हम क्लेम कर सकते हैं कि भाई ये मेरा पैसा है, I want it back.
हाँ, ये क्लेम मतलब यही क्लेम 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 है कि मुझे कुछ लेना है।
हाँ, हम्म, करेक्ट,
ओके, तो जो अच्छे अच्छे है ना वो सब बाहर कर दिया।
हम्म, जो जेन्युइन यूज केस है उनको हटा दिया।
हाँ हाँ, तो एक्शनेबल क्लेम गुड्स में लिया मतलब पूरा कवरेज हो गया।
हम्म हम्म, करेक्ट,
स्केड्यूल थ्री में उसे बाहर किया, कितने को? सबको except L B G.
सिर्फ जेन्युइन यूज केस को, lottery, betting and gambling.
Lottery betting और गैम्बलिंग को रखा और सबको बाहर निकाल दिया।
Hmm hmm
मतलब कि आ, सर हम क्या पढ़ रहे हैं, हमने पहले देखा एक्शनेबल क्लेम गुड्स में आ जाता है तो उसके ऊपर supply बनना चाहिए।
hmm, करेक्ट
तो सेक्शन सेवन का हम एक्सेप्शन पढ़ रहे हैं एक तरीके से कि ये सारी चीज़ें supply नहीं बनेगी, तो उसके अंदर एक्शनेबल क्लेम आया कि एक्शनेबल क्लेम supply नहीं बनेगा, तो सारे एक्शनेबल क्लेम नहीं आएगा।
करेक्ट, हाँ, हम्म हम्म, करेक्ट, आएगा, हाँ,
तो ऊपर बोला था गुड्स में एक आएगा, इधर बोला नहीं आएगा, तो इधर एक्सेप्शन का एक्सेप्शन दिया है कि other than lottery betting and gambling.
कर दिया। hmm, तो कितने ब्यूटीफुल तरीके से लाए नहीं लाए लाए <laughs> ऐसा करके करा।
तो जो हाँ, तो एक्सेप्शन का एक्सेप्शन मतलब पॉजिटिव हो जाएगा, वो ऊपर आ जाएगा कि ये भाई gst बन जाएगा।
हाँ, पॉजिटिव आ गया, हम्म, बन जाएगा,
ये मतलब क्या है, दुश्मन का जो दुश्मन होता है ना वो दोस्त हो जाता है।
वो दोस्त होता है। <laughs>
तो सबसे पहले एक्शनेबल क्लेम को दोस्त बनाया, supply बन जा भाई तू।
करेक्ट, हाँ,
फिर स्केड्यूल थ्री में उसे दुश्मन बनाया, एक्शनेबल क्लेम, एक्शनेबल क्लेम के और दुश्मन बना दिए एल बी जी, तो ये दुश्मन और ये दुश्मन दोस्त बन गए ऑफ the supply, तो वो supply बन जाएगा only lottery betting and gambling.
हटा दिया, एल बी जी, करेक्ट correct, बन जाएगा, gambling.
Okay sir, बाद में लास्ट दो पॉइंट बाकी है अपना, seven out of out and out supply.
हम्म
Sir out and out supply मतलब सर एक थोड़ा ब्रीफ एकदम फास्ट देख लेते हैं कि अगर मैं इंडिया के बाहर से कोई भी प्रोडक्ट गुड्स को मंगवा रहा हूँ तो सर ये इंडिया के बाहर वाला जोन है, ये अपना सी है जहाँ से ट्रांसपोर्ट करके वो आएगा, ये अपना इंडिया है।
hmm हम्म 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 ओके। हम्म हम्म
ओके, इंडिया के अंदर एक वेयर हाउस है, मतलब जैसे पोर्ट पे अपना कन्वेंस आ जाएगा ना, वहीं पे एक कस्टम्स वालों का वेयर हाउस होता है।
हम्म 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 clearing clearing house, custom clearing house जिसको यूजुअली बोलते हैं।
हाँ, clearing house बोलो वेयर हाउस बोलो, दोनों सेम है।
करेक्ट।
इसे पब्लिक वेयर हाउस भी बोल सकते हैं, तीन चार नाम से यूज़ कर सकते हैं।
हाँ, नाम है।
तो ये वेयर हाउस के अंदर गुड्स ऑटोमेटिक स्टोर होता है।
सर इसमें ऐसा कुछ होता है ना कि जैसे पहले बाहर से सामान आया, वो हमारे वेयरहाउस में स्टोर होता है, जब तक हम उसके ऊपर कस्टम पे नहीं करें तब तक वो हमारे नाम पर नहीं होता है।
हाँ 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 जी, हाँ जी, राइट राइट। मतलब ये जो वेयर हाउस है ना वो गवर्नमेंट का है, पब्लिक वेयर हाउस।
हम्म हाँ।
ओके, तो गवर्नमेंट के वेयर हाउस में एक बार का स्टोर हो जाएगा।
हम्म
यहाँ से निकालना है ना तो sir customs duty, customs duty आपको पे करना पड़ेगा, तब इसे आपको अपने यूजेज के लिए ले जा सकते हो।
हम्म हम्म हम्म
और अपना यूजेज मतलब उसे होम कंजम्पशन नाम दिया गया है।
हम्म हम्म होम कंजम्पशन।
होम कंजम्पशन याद रखना है, कस्टम्स में भी आएगा।
हम्म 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 warehouse.
होम कंजम्पशन मतलब clearance from the warehouse, clearance from the warehouse.
Correct.
ये होम कंजम्पशन होने के बाद ही वो प्रोडक्ट इंडिया का है ना बोला जाएगा।
करेक्ट।
वेयर हाउस में भी है ना तो ऐसा बोला जाएगा कि वो इंडिया में है बट है नहीं।
तो भी वो इंडिया का नहीं बोला जाएगा। हम्म हम्म
ओके, तो एक सिनारियो सेवन और एट दोनों साथ में पढ़ना है हमें, एक साथ में ख़त्म हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
अब अपने को पता चल गया कि मैंने ऑर्डर किया यू एस ए से, मेरा माल आ रहा है दस लाख रुपए का, और वो आ रहा है, अपने को पता है कि सबसे पहले वेयर हाउस में स्टोर हो जाएगा, मुझे कस्टम्स ड्यूटी पे करके मेरे फैक्ट्री में लाऊंगा, इतना मेरा माइंड क्लियर है।
हम्म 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 करेक्ट। लेके आऊंगा मैं। करेक्ट।
बट अभी अपन पढ़ते हैं out and out supply, supply of goods from a place in the non taxable territory मतलब U S A to another place in the non taxable territory without such a goods entering into India.
hmm hmm correct. Correct. hmm अच्छा।
Okay, तो हम हमारे एग्जाम्पल में ही रहते हैं कि सर मैंने गुड्स मंगवाया था, आगे बेचने के लिए ही मंगवाया था, गुड्स आ रहा था ना, तभी मुझे कनाडा से ऑफर आ गया कि सर दस लाख वाला गुड्स आपका मैं बारह लाख में लेने को तैयार हूँ।
हम्म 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 एक अच्छा ऑफर और आ गया। हम्म हम्म
और वो ये वेयर हाउस में तो छोड़ो, अभी तो आ रहा है, बीच में था, मतलब अभी तो पानी के अंदर ही है, तभी एक ऑर्डर आ गया और मैंने बोला भाई टर्न मार, टर्न मार के सीधा इसे कनाडा कनाडा में कनाडा में लेके चला जा।
हम्म वो आ ही रहा था, ट्रांजिट में था। हम्म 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 तो अब लोकेशन चेंज कर ले। हाँ हाँ।
तो सर ये गुड्स इंडिया के अंदर आया क्या?
नहीं आया।
इंडिया में आया ही नहीं है तो मैं gst क्यों पे करूँ?
क्यों पे करूँ?
तो स्केड्यूल थ्री बोलता है कि सप्लाई ऑफ गुड्स है from a place in non taxable territory मतलब U S A to another place in non taxable territory मतलब कनाडा,
हम्म हम्म correct. To a place. Correct. हम्म।
Without such entering into India.
तो Enter करने के बजाय बाहर बाहर ही चला जा रहा है, सीधा बाहर, मतलब इंडिया में आने ही नहीं दिया, तो वो ऐसे भी हमें पता चलता है कि वो gst हाँ इन इंडिया आएगा तो लेगा ना, इंडिया में आया ही नहीं है।
Hmm hmm कि वो ट्रांजैक्शन पे हम gst रिकवर नहीं कर सकते। हम्म हम्म हम्म
तो सेक्शन ये ये पॉइंट सेवन तो एकदम क्लियर है कि इंडिया के अंदर कोई चीज़ आई ही नहीं है और सीधा एक कंट्री से, एक कंट्री क्यों बोला, नो एक अच्छा टर्म यूज़ करते हैं, non taxable territory से दूसरे non taxable territory में जा रहा है तो हमें उसके ऊपर gst नहीं भरना।
हम्म करेक्ट। हम्म एक जगह से non taxable territory, हाँ, non taxable territory पे गया। हम्म हम्म ही नहीं है।
gst नहीं भरना लूज टर्म है, वो SUPPLY नहीं बनेगा, वो SUPPLY नहीं बनेगा तहत स्केड्यूल थ्री की जो दिया गया है सेक्शन सेवन सब सेक्शन टू में।
हम्म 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 हम्म
ओके सर, ये सबसे ज़्यादा सर रियल लाइफ में भी यूज़ में आता है, कंसल्टेशन इसके ऊपर बनता है।
हम्म हम्म
तो सर एग्जाम्पल देखना हो तो देख लेते हैं, Vivekanand purchase the goods from U S A and sold it to the George in Canada without bringing the goods in India.
hmm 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 hmm
अपना वाला ही एग्जाम्पल है same.
हम्म Hmm hmm
This transaction is neither supply of goods nor a supply of service.
hmm no supply of service.
Okay sir, eight point है, क्योंकि हमने थोड़ा सीखा कि ये वेयर हाउस वेयर हाउस sir क्या बोल रहे थे, तो supply of a warehoused goods to any person before clearance for home consumption.
Hmm hmm hmm
तो सर हमने बोला था कि अगर मुझे मेरी फैक्ट्री में, इधर मेरी फैक्ट्री इधर है, ओके, मुझे मेरी फैक्ट्री में अगर गुड्स को लाना है फ्रॉम the ware house, हाँ, तो मुझे एक क्लीन चीट देनी पड़ेगी वेयर हाउस वाले को, भाई पेमेंट कर दिया और होम क्लियरेंस के लिए प्रोसेस जो थी ना वो ख़त्म कर दी मैंने।
hmm hmm हम्म तो होम consumption के लिए क्लियर करना पड़ेगा। हम्म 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 हम्म
तो जब तक वेयर हाउस में है उसका जो डोर कीपर है ना वो मेरे गुड्स को वहाँ से निकलने नहीं देगा।
हम्म हम्म
वो क्या बोलेगा, ये गुड्स इंडिया का नहीं है, वो क्या है, इंडिया का गुड्स है ही नहीं, ऐसा ही बोलता रहेगा।
करेक्ट। हम्म हम्म हम्म
तो ऐसा गुड्स की supply warehouse goods twenty percent before clearance for home consumption, ऐसा है तो भी वो gst नहीं बनेगा।
हम्म
तो सर और डेप्थ में और ऑब्जर्वेशन पकड़े, वेयर हाउस गुड्स है, यू एस ए वाला एग्जांपल लेते हैं, मैंने गुड्स मंगवाया, हाँ हाँ, वेयर हाउस तक आ गया, मतलब पानी में था तो, तो हमें पता था कि सर नहीं आउट, ये ऊपर आ जाएगा out and out में, बट सर अपनी आ, मतलब अपने भूमि में आ गया, अपने जगह पे आ गया, टच तो टच इंडिया को टच करके टच करके रखा है, तो क्या है इसमें क्या होगा।
हम्म हम्म कि वो आ गया था और वेयरहाउस में इस बार अनलोड हो गया। हाँ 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 करेक्ट, out and out. हाँ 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 लैंड ऐसे देखा जाए तो इंडिया में आ गया, इंडिया के अंदर ही तो वेयर हाउस होगा। हाँ करेक्ट।
तो सर बोल रहे हैं कि इंडिया तक सीमित नहीं है, पानी तो चलो ठीक है, वेयर हाउस तक भी वो इंडिया का गुड्स नहीं है, ऐसा समझ लो, जब तक आप पैसा नहीं दोगे, कस्टम्स ड्यूटी, हाँ right, home clearance, home clearance term ऐसा सिर्फ होम कंजम्पशन नहीं है, ये होम कंजम्पशन जो टर्म है वो लीगल टर्म है, कस्टम्स में अपन पेज पेज पे जैसे SUPPLY पढ़ रहे हैं वैसे पढ़ेंगे।
हम्म हम्म नहीं गिना। हम्म मतलब जब तक आप होम क्लियरेंस नहीं करते हो तब तक वो चीज इंडिया के लिए नहीं बनती है। hmm हम्म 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 हम्म
ओके, तो वेयर हाउस है तो सेम ट्रीटमेंट होगा, अपन ने इधर पढ़ा वैसा कि क्या सर SUPPLY नहीं बनेगा।
हम्म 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 हम्म
और अपन ने ये जो पढ़ा ना उसका ही एक्सटेंशन ये है, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म
नी, नीचे जो एट बी है ना वो वापस पढ़ते हैं कि ऊपर वाला होता कैसे है।
हम्म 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 हम्म
तो supply of goods by consignee to any other person by endorsement of a document of title to the goods after the goods have been dispatched from the port of origin, मतलब U S A, located outside India but before a clearance for home consumption.
hmm hmm title of goods hmm hmm correct, before clearance for home consumption.
मतलब पहले गुड्स मेरे पास आए तो मुझे मैं उसे बेचूं ऐसा ज़रूरी तो है नहीं।
Hmm hmm hmm
मेरे पास इनवॉइस आ गया, ओनरशिप का डॉक्यूमेंट आ गया, तो goods तो मेरा ही है।
correct, क्योंकि मंगाया तो देखो आपने ही है, पैसे तो आपने ही दिए थे यू एस ए वालों को, तो टाइटल तो आपके पास ही है।
हाँ हाँ, बट मैं इनवॉइस है, इंश्योरेंस है, ट्रांसपोर्टेशन चालान सब मेरे पास, मैं इंडिया में हूँ, वो सॉफ्ट कॉपी में यश भाई जो कनाडा में आपको दे दूँ तो ओनरशिप तो ट्रांसफ़र हो गई ना।
हम्म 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 हो गई।
तो यही बोलना चाह रहे हैं कि इधर भी कैसे हो सकता था, एंडोर्समेंट ऑफ डॉक्यूमेंट ही होगा, इधर भी क्या होगा, एंडोर्समेंट ऑफ डॉक्यूमेंट ही होगा।
हम्म हम्म
तो ये सिर्फ एज अ सच समझाया है कि अगर पेपर पे ट्रांसफ़र कर रहे हो तो तो भी वो ऐसा ही माना जाएगा कि SUPPLY नहीं है।
तो भी it is as good as कि वो SUPPLY नहीं है
बट बट कहाँ पे, होम कंजम्पशन से पहले होम कंजम्पशन कर दिया तो नहीं होगा।
जिनके पहले। अगर यही चीज तो फिर ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पूरा बन जाएगा जिसके ऊपर SUPPLY होएगा।
एग्जैक्टली. मतलब वेयरहाउस से होम कंजम्पशन करवा दिया, स्टिल वेयरहाउस पे पड़ा है गुड्स, तो भी नहीं चलेगा।
हम्म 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 हाँ, ये भी एक बात याद रखना बहुत जरूरी है।
वेयरहाउस, हाँ हाँ हाँ, आप अपना ट्रांसपोर्ट वाला ले, लेजी है, बट कस्टम्स ड्यूटी पे कर दिया, अभी वेयरहाउस में थोड़ा दो दिन चार घंटा पाँच घंटा पड़ा है ना तो भी नहीं चलेगा, क्योंकि होम कंजम्पशन हो गया।
हाँ हाँ करेक्ट। हम्म तो हाँ, होम कंजम्पशन के लिए आपने उसको फ्री करवा लिया है,
राइट। तो सर ये आठ अलग अलग पॉइंट्स थे जहाँ पे हमने देखा कि स्केड्यूल थ्री बोलता है gst नहीं लगेगा, gst नहीं लगेगा।
नहीं लगेगा।
और सर एक लास्ट जो दो पॉइंट है जो नोटिफिकेशन से बोले गए कि कहाँ पे gst नहीं लगेगा, छोटे छोटे पॉइंट है वो देख लेते हैं।
हाँ ओके। हम्म
कि सबसे पहला पॉइंट है कि फंक्शन, पंचायत के जो फंक्शंस है और म्यूनसिपालिटी के जो फंक्शंस है उस पर gst नहीं लगेगा।
हम्म हम्म नहीं लगेगा।
तो सर इतना हाँ भाई, इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पंचायत एंड म्यूनसिपालिटी को याद रखना है।
अगेन गवर्नमेंट वाली बातें हैं। हाँ, नहीं है म्यूनसिपैलिटी के। हम्म
अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा है वैसा कोई काम कर रहा है, उसमें फॉल कर रहा है, तो वो gst नहीं लगेगा।
हम्म हम्म
सर इतना ही, ये ये दो चीज़ पढ़ लेने का बस।
याद रखेंगे। हाँ
पंचायत आया, म्यूनसिपालिटी आया, उनके फंक्शंस नहीं है। और ये क्या है सर, ये तो नोटिफिकेशन था ऊपर वाला, ये नोटिफिकेशन था, ये क्या है, क्लैरिफिकेशन।
सर, क्लेरिफिकेशन आया एक और। हाँ करेक्ट
तो सर हमने सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन से gst समझा था three sixty six twelve A कि G S T is the tax on supply except alcoholic liquor for home consumption.
correct correct
तो हमने सोचा, हमें पता चल गया था वहाँ पे कि अल्कोहलिक लिकर के ऊपर gst नहीं है, but grant of licence उसके ऊपर gst लगेगा कि नहीं लगेगा, तो वो बढ़ता है कि services by way of grant of alcoholic liquor licence By state government.
correct okay करेक्ट by state government.
Sir state government क्यों है वो पूछना।
हाँ, क्योंकि अगेन ये हमने बहुत पहले देखा था कि alcoholic liquor for human consumption जो है उसके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट का।
स्टेट का रूलिंग है, सेंटर इसके ऊपर बोलता है स्टेट तेरी इच्छा हो तो तू ले।
एग्जैक्टली. तू डिसाइड कर। हाँ।
मोदी जी तो पीते पीते कुछ नहीं है, मोदी जी बोलते हैं कि नहीं मुझे ये सब में मत गिराओ, स्टेट का सब्जेक्टिव मैटर है, तो इसीलिए इधर स्टेट गवर्नमेंट है।
<laughs> हाँ। हम्म
सर अपन ऐसे लिंक करके पढ़ेंगे तो जो मज़ा आएगा, मतलब मज़ा कब आता है, जो पहले पढ़ा है इधर वैलिडेट होता है ना तब, कि पहले पढ़ा ओके हाँ वही तो बुक वाले ने भी ऐसे ही लिखा कि by state government are treated as a neither as a supply of goods nor a supply of services.
हम्म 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 और वो बाद में वैलिडेट हुआ। hmm nor as a supply of service. हाँ।
Such a license is granted against the consideration in the form of license fees or application fees by whatever name is called.
hmm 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 by whatever name card, कोई भी नाम से आप बोल लीजिए।
तो सीधा पता चल गया कि इसके ऊपर नहीं लगेगा।
हम्म हम्म हम्म
एक्स्ट्रा बाद में जो लिखा है वो आपको पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हो, ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, बहुत रिक्वायर्ड नहीं है, सिर्फ रीड करना है, इधर लिख देने का कि रीड, रीड मतलब रीड करके छोड़ दो।
हम्म हम्म करेक्ट। हाँ। हम्म हाँ। करेक्ट। हम्म
ओके सर, तो मेन याद क्या रखना था, अल्कोहलिक लेकर भी नहीं है और उसका लाइसेंस भी नहीं है, दोनों लेकर भी नहीं है लाइसेंस भी नहीं है।
करेक्ट। लाइसेंस भी नहीं है।
लेक कॉन्स्टिट्यूशन निकाल देता है और लाइसेंस क्लैरिफिकेशन से निकला।
लिकर तो पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के डेफिनेशन से ही हमने देख लिया था। हम्म करेक्ट।
ओके, एक और है सर, ये इतनी अच्छी चीज़ है कि बहुत कम लोगों के ऑब्जर्वेशन में आया होगा।
हम्म हम्म ओके।
मैं मेरा गुड्स यश भाई को बम्बई में सेल कर रहा हूँ, मैं गुजरात में हूँ, अहमदाबाद में आपको मैं सेल कर रहा हूँ, मेरा ट्रक पूरा लोड होके जा रहा है to the Mumbai, Maharashtra में जा रहा है, इसके अंदर पूरा पच्चीस लाख का माल पड़ा है और ये ट्रक की वैल्यू है बीस लाख रुपए।
करेक्ट। करेक्ट। हम्म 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 correct. हम्म हम्म ओके।
ओके, तो सर ट्रक भी ट्रैवल कर रहा है <laughs> एग्जैक्टली, ट्रक भी ट्रैवल कर रहा है, उसके अंदर का जो गुड्स है वो भी ट्रैवल कर रहा है।
सर आप ट्रक थोड़ी बेच रहे हो मेरे को, आप तो गुड्स बेच रहे हो ना। हाँ। हाँ।
तो सर एक मैकेनिज्म है मोबाइल स्क्वाड करके gst में, जो पूरा gst पढ़ोगे तो इधर टर्म नहीं आएगा, बट मोबाइल स्क्वाड प्रैक्टिस में जाओगे ना तो पता चलेगा कि सर मोबाइल स्क्वाड मतलब हर चेक पोस्ट के ऊपर, हर जगह पे जहाँ पे टोल टैक्स लगते हैं वहाँ पे गवर्नमेंट ने मोबाइल स्क्वाड्स रखी है कि कोई भी विदाउट बिलिंग गुड्स ट्रैवल तो नहीं कर रहा है ना, तो चेक करने के लिए कि इन हाँ
करेक्ट। अच्छा। ओके। हाँ। हम्म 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 चेक करने के लिए कि लोग जब बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो क्या वो gst के रूल्स फॉलो कर रहे हैं। सर मेरे ख्याल से आगे देखा जाएगा बच्चों को ई वे बिल के बारे में पता चलेगा कि हाँ।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली, हाँ मैं वो बोलने वाला था, बट वैसे तो अपन फाइनल वाले स्टूडेंट तो पता ही होगा कि ई वे bill क्या होगा, इंटर में आता ही है।
हाँ, पता ही है because intermediate में ई वे बिल है। हाँ।
तो ई वे बिल के बिना इंटर स्टेट मूवमेंट नहीं हो सकता।
हम्म करेक्ट।
एक रुपए का भी अगर मैं सेल करूं टू the यश भाई और इंटर स्टेट है, एग्जाम्पल क्या है, Ahmedabad to Bombay inter state हुआ, तो एक रुपए का भी सेल करूँ ना तो मुझे gst नंबर लेना पड़ेगा एंड ई वे bill बनाना पड़ेगा।
हम्म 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 Bombay. हम्म लेना पड़ेगा, ई वे बिल बनाना पड़ेगा।
बट अगर मैं नहीं कर रहा हूँ तो मोबाइल स्क्वाड बीच में आएगा और बोलेगा कि सर आप गलत कर रहे हो।
हम्म हम्म हम्म
तब क्या वो बोल सकता है कि ये आप ट्रक के साथ में बेच रहे हो? बहुत छोटी चीज़ है, बट एक लॉजिक तो दौड़ाना चाहिए कि सर आ, अंदर पच्चीस लाख का गुड्स है, ओके ट्रक की वैल्यू बीस लाख है, तो क्या फोर्टी फाइव लाख हो रहा है, क्या है?
हम्म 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 हाँ, मतलब हम पूरा ट्रक और ट्रक का सामान थोड़ी बेच रहे हैं, हम तो खाली ट्रक के अंदर का सामान है।
<laughs> हाँ
ट्रक is an एक्चुअली खाली point A to point B जाने की।
हाँ,
करेक्ट।
ट्रांसपोर्टेशन चीज़ है। जैसे हमने पढ़ा ना कि sir money and security goods नहीं है, तो ये इंटरप्रिटेशन ये लिखने की ज़रूरत नहीं थी, बट लॉ में लिखना पड़ता है।
हम्म hmm हम्म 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 हम्म
ये भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, बट लिखना पड़ता है क्लैरिफिकेशंस के लिए कि अगर मूवमेंट है ना तो वो gst नहीं बनेगा।
पर फिर भी लॉ में लिखना पड़ता है। हम्म हम्म हम्म
तो पढ़ते हैं सर कि interstate movement of various modes of conveyance between a
distinct persons.
distinct person, मतलब यहाँ पे डिस्टिंक्ट पर्सन ही क्यों टर्म यूज़ किया, आगे नॉर्मल लोगों के लिए भी ये आ जाएगा जब अपन एग्जाम्पशंस पढ़ेंगे, रजिस्ट्रेशन पढ़ेंगे और क्लैरिफिकेशंस आ गए हैं कि सिर्फ सर डी पी की बात क्यों कर रहे हो, और सब सबके वो भी आ जाएगा।
हम्म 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 ये तो सबके लिए होना चाहिए। हम्म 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 हम्म
तो trains, bus, truck, tanker, trailer, vessel, container, aircraft, कहीं सब लिख दिया।
कोई भी तरीके से।
मतलब ये होता है ना कि चाय पीते पीते लॉ लिख रहे, बोल भाई कौन कौन से कन्वेंस याद आ रहा है, तो सब ने सब लिख दिया।
हाँ, कौन सी कौन सी।
कैरिंग अ गुड्स और पैसेंजर और बोथ,
हम्म बोथ।
या तो ये है, या तो रिपेयर के लिए जा रहा है और maintenance, except in cases where the movement is for a further supply of the same conveyance.
करेक्ट। हाँ। hmm further supply. हाँ, पैकेज पूरा ट्रक और ट्रक का सामान दोनों मुझे बेच रहे होते।
But अगर मैं, हाँ एग्जैक्टली, तो मैं ट्रक ही बेच रहा हूँ, सामान भी नहीं है अंदर, तो तो वो सप्लाई बनेगा, वरना तो पूरा ये जो अपना ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो बाहर निकल जाता है इससे।
हाँ हाँ हाँ, तो तो वो सप्लाई बनेगा ही। करेक्ट। हाँ हाँ हाँ।
तो ये भी लिखना पड़ा इन लोगों के, भाई शांति शांति, सबको नहीं निकालना। Except is for further supply of same conveyance was discussed in G S T Council's meeting held on the eleventh and recommended that the interstate supply shall be treated as a neither as a supply of goods nor as a supply of service,
hmm hmm neither as a supply nor as a supply of service and therefore not leviable I G S T.
not leviable to I G S T. तो सर क्लैरिफिकेशन है, ऊपर ऊपर से दिया है, पर अपने को पैसे भी पता था, ये अब आप वापस नहीं बढ़ोगे तो भी चलेगा, बट ये सिर्फ चीज़ है, समझने की चीज़ है, ये ट्रक का मूवमेंट है वो नहीं आएगा।
Hmm hmm करेक्ट. तो भी आपको पता है। हम्म हम्म हम्म
Okay sir, same way rigs, tools, spares and all the goods on wheels, मतलब ट्रक के अंदर कोई भी चीज़ है भाई, उसका कुछ कभी बिगड़ जाए तो टायर है, टूल है, वो सब चीज़।
hmm hmm हम्म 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 ये बहुत स्पेसिफिक यूज केस है कि आपके मतलब ट्रक और ट्रक की एक्सेसरीज जो भी हैं।
तो सर ये लोग बोल रहे हैं हाँ हाँ, तो इन लोगों ने भी ऐसा ही बोल दिया, मुतातिश मुतान अप्लाई टू, वापस क्यों लिखना, तो यही चीज़ है।
हम्म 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 <laughs> हाँ, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
तो ये भी वापस रीड करके छोड़ दो, ये भी रीड करके छोड़ देने की बात है, बहुत डेप्थ में रिक्वायर्ड ही नहीं है, हमें पता ही था।
हम्म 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 करेक्ट.
ओके, तो यहाँ पे हमारा section seven sub section one खत्म हुआ, वन ए खत्म हुआ और section seven sub section two खत्म हुआ।
Hmm करेक्ट.
और अभी जो अपने को देखना है
That is section eight.
Next lecture के अंदर,
हाँ,
तो ये पूरा चैप्टर एक स्क्रीन के अंदर।
हम्म Section seven
हमने अब तक क्या पढ़ा? Section meaning and scope of supply, उसके अंदर section seven sub section one, one A and two.
correct, A correct,
One अलग था, वन ए मतलब
ये वाला करेक्ट, शेड्यूल टू, हाँ
ये स्केड्यूल टू, वन के अंदर आता था स्केड्यूल वन।
कंसिडरेशन नहीं होता चार ट्रांजैक्शंस, हाँ
अगर अब ये seven sub section one clause C में आ रहा था और टू में आ रहा था schedule three.
C करेक्ट, schedule three, hmm
Okay sir, तो इतना अपन ने ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, चैप्टर सब कुछ खत्म हो गया है, एक ही बाकी है section number eight, that is taxability of composite supply and mix supply.
hmm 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 composite and mix supply,
Composite supply अपने को सत्तर परसेंट आता है, बट जब तक मैं डायरेक्ट से लीगल नहीं पढ़ूंगा ना मुझे फील नहीं आता।
hmm करेक्ट. हमें एक बार आपको वापिस है, वैसे तो आपको आता है नेचुरली बंडल्ड और ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको आती है, बट स्टिल वापिस हम इसको करेंगे, और क्योंकि हमें कॉम्पोजिट के साथ साथ मिक्स्ड भी देखना है, तब हम और स्पेसिफिक यूज केस भी समझेंगे कि इसको किस तरीके से हमें टैक्सेबिलिटी निकालनी है।
तो हाँ हाँ, सेक्शन एट में है, राइट. Okay okay everyone, good bye.
Correct. So I hope you enjoyed today's session.